हेलो नमस्कार हमारे सारे एस्पिरेंट भाई, जल्दी से आ जाओ, आज क्लास हम शुरू करते हैं। जैसा कि आप जान रहे हो आज हमारी क्लास थोड़ी टेक्निकल ग्लिच की वजह से क्लास थोड़ी देर है। आप सारे जल्दी आ जाओ, हम क्लास शुरू करेंगे। जो हमने कल पढ़ा था, जो हम x plus one by x के फॉर्म वाले सवालों को कल देख रहे थे, समझ रहे थे, आज उस पर हम और आगे समझेंगे कैसे हम इंक्रीजिंग पावर वाले सवालों को सॉल्व करेंगे, डिक्रीजिंग वाले को कैसे हम x plus one by x से x minus one by x तक तक हम आ सकते हैं और शिफ्ट कर सकते हैं, हम वो सब चीज़ आज देखेंगे। ठीक है जी, चलो फटाफट आ जाओ, हम क्लास शुरू करेंगे। चलो ठीक है जी, हम क्लास शुरू करते हैं। ये हमारी क्या है, अलजेब्रा की हमारी कौन सी क्लास है, हमारी सातवीं क्लास अलजेब्रा की है। जल्दी से सारे आ जाओ, बस एकदम क्लास शुरू करेंगे और कंटिन्यू करेंगे। हम जो कल आपको लास्ट पे छोड़े थे वो क्या था कि x plus one by x से हम x square plus one by x square कैसे पहुंच सकते हैं। अगर हमें x minus one by x दिया है तो हम x square plus one by x square कैसे पहुंच सकते हैं। हम कल आपको दो छोटे छोटे सवाल बताए थे कि अगर आपको ये दिया हो तो आप वहाँ तक कैसे पहुँच सकते हो। ठीक है जी, हम आपको कल ये बताए थे। आज हम अपनी उसी क्लास को कंटिन्यू कर रहे हैं। ठीक है, देखो जैसे कल का सवाल से पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि कल हमने क्या पढ़ा था। कल हमने ये पढ़ा था कि अगर आपको x plus one by x, अगर आपको x plus one by x दिया हो, अगर आपको x plus one by x दिया हो, मान लो हम दे दिए पाँच, तो आपसे पूछा जाए वैल्यू बताओ किसका, x square plus one by x square का, तो बता पाओगे आप? अगर आपसे पूछा जाए x पे फोर बताओ प्लस वन बटे x पे फोर, तो बता पाओगे? अगर हम पूछे आपसे बताओ x पे एट बताओ, तो क्या बता पाओगे? ये आपका आज का पहला सवाल है। क्या इसका आंसर आप जल्दी से दे सकते हो? हम क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप में जो पहुँच रहे हैं, हम कैसे पहुँच रहे हैं, हम स्क्वायर करके पहुँच रहे हैं। आप ध्यान दो, अगर हम इसका फर्स्ट वाले x plus one by x का स्क्वायर करेंगे तो हम पहुंच सकते हैं x square plus one बटे एक्स स्क्वायर तक। अगर हम इसका स्क्वायर करेंगे तो हम पहुंच सकते हैं x पे फोर प्लस वन बटे एक्स पे फोर। अगर हम इसका स्क्वायर करेंगे तो हम पहुंच सकते हैं x पे एट प्लस वन बटे एक्स पे एट।
ठीक है जी, समझ रहे हो दोस्त कैसे करना है? अब देखो जी, हमारे पास पाँच है, तो अगर हमें जाना है इस पे, नेक्स्ट स्टेप पे हम जाएंगे स्क्वायर करने से। अगर आप नेक्स्ट स्टेप पे जाते हो स्क्वायर करने से, तो आपका बेस्ट क्या है क्विक फार्मूला कि इसका स्क्वायर करो, पाँच का स्क्वायर करो और माइनस करो दो, कितना आएगा? आ जाएगा आपका तेईस। अगर आपको तेईस से पहुंचना है इधर, अगर आपको यहाँ से एक्स स्क्वायर प्लस वन बटे एक्स स्क्वायर से पहुंचना है एक्स पे फोर प्लस वन बटा एक्स पे फोर, कैसे पहुंचोगे? इसका करो स्क्वायर, तेईस का, तेईस का स्क्वायर करो और करो माइनस में दो, बताओ कितना आएगा? इसका हो गया पाँच सौ उनतीस और बटे दो, आपका माइनस दो क्या हो जाएगा? हो जाएगा पाँच सौ सत्ताईस। ये आ गया। अगर आपको निकालने कहा जाए, बताओ x पे एट बताओ प्लस वन बटे x पे एट, तो हम जान रहे हैं कि अगर हम इसका स्क्वायर करते हैं x पे फोर प्लस वन बटे x पे फोर का अगर हम स्क्वायर करेंगे तो हम पहुंच जाएंगे x पे एट प्लस वन बटे x पे एट। तो वही सेम काम यहाँ करेंगे हम, फाइव ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर होगा और माइनस दो। अब इसका स्क्वायर किसी को याद नहीं, लेकिन जो भी आंसर होगा वो क्या होगा, इसका स्क्वायर माइनस दो। तो का तो आप एक पैटर्न यहाँ पर नोटिस कर पा रहे हो। पैटर्न क्या है कि अगर आप वो स्टेज पे पहुंचना चाहते हो जहां हम स्क्वायर करने से पहुंच जाते हैं, तो हमें कुछ नहीं करना, हमें बस ये करना है जो दिया है उसका स्क्वायर करो माइनस दो, जो दिया है उसका स्क्वायर करो माइनस दो, जो है उसका स्क्वायर और माइनस दो। ये आपका एक छोटा सा चीज़ है जो आपको हम कल भी बताए थे, आज हम उसको रिपीट कर दिए। ये आपके सामने हो गया अगर हम प्लस से जाए इसमें तो, ठीक है। कल आपको हम एक चीज़ और बताए थे कि अगर अगर आपको दिया है x माइनस वन बटा एक्स, अगर आपको चार दिया है, अगर आपको x माइनस, आज तो संडे था सर, अरे हम तो कल ही बताए थे कि यार संडे है, ऐसा कोई बात नहीं कि क्लास ऑफ नहीं है, मतलब क्लास ऑफ है। क्लास ऑफ क्यों रहेगी यार, हमें पढ़ाना है। और आपके लगभग आज से चार पाँच क्लास अभी छुट्टी रहेगी मेरी, मैं घर जा रहा हूँ, इसीलिए मैं बोला आज मैं क्लास ले लूँगा। मैंने कल बताया था, शायद आप इस बात को मिस कर गए थे, ठीक है। चलो इसका आंसर बताओ, बताओ शर्मा जी इसका answer, x square plus one बटा एक्स स्क्वायर का मान बताओ, बताओ क्या होगा value. X square plus one बटा एक्स स्क्वायर का वैल्यू क्या होगा? जैसे हम ये प्लस वाले में स्क्वायर करते हैं और माइनस करते हैं, वैसे अगर हम बोले कि x माइनस वन बटा एक्स से पहुंचना है आपको यहाँ, अगर आपको एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स पहुंचना है तो क्या करोगे आप? आप यहाँ से करोगे इसका स्क्वायर, चार का स्क्वायर और माइनस में दो, बताओ कितना आएगा? नहीं, प्लस में दो। यहाँ करते हो माइनस में दो, जो आपको जाना है प्लस से प्लस में, यहाँ जाओगे माइनस से माइनस में, तो क्या करना होगा आपको? करना होगा प्लस दो। अरे सर मैं तो अभी आया, हाँ जी ठीक है।
तो देखो बात समझ रहे हो दोस्त, अगर आपको ये दो चीज़ करना है, अगर आपको सिंपल सवाल सॉल्व करना है, है ना, तो आप ये कर सकते हो। एक में क्या है, ए स्क्वायर माइनस दो, यहाँ फॉर्मूला क्या बन रहा है, यहाँ फॉर्मूला बन रहा है ए स्क्वायर माइनस दो, और यहाँ क्या बन रहा है, यहाँ फॉर्मूला बन रहा है आपका ए स्क्वायर प्लस दो। बोलो यहाँ पर ये चीज़ क्लियर है तो हम आगे बढ़ेंगे। मुझे ऐसे पता था कि आज क्लास ही नहीं है। अच्छा, लगता है आपने गलत गलत तरीके से मेरी बातों को इंटरप्रेट कर लिया है ना। क्लास है जी एकदम, और बढ़िया वाली क्लास है, है ना। चलो आगे बढ़े, आपके सामने हम फेंक रहे हैं ये सवाल। चलो इसका आंसर बताओ। देखो एकदम सेम सवाल है, क्या दिया हुआ है आपके पास, दिया है x प्लस वन बटे एक्स कितना है, सेवन पॉइंट फाइव है। आपसे पूछ रहे हैं बताओ value x square plus one बटा एक्स स्क्वायर का, बताओ कैसे करोगे। ये आपका ए है, ये क्या है ए। अगर आपको वहाँ पहुँचना है जहाँ आप स्क्वायर कर से पहुँच जाते हो, अगर आपको वहाँ पहुँचना है जहाँ आप स्क्वायर करने से पहुँच जाते हो तो क्या करना है, इसका स्क्वायर करो। अगर आपको निकालना है एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर तो क्या करना है, इसका स्क्वायर करो, सेवन पॉइंट फाइव का स्क्वायर और क्या होगा माइनस में, तो बताओ इसका स्क्वायर क्या होगा, इसका स्क्वायर हो जाएगा पचे पच्चीस और सात अठे छप्पन, सात अठे क्या होगा छप्पन और माइनस क्या होगा दो, यानी क्या आएगा चौवन पॉइंट टू फाइव। कितना आएगा चौवन पॉइंट टू फाइव। आंसर कौन सा, ऑप्शन नंबर ए। बोलो समझ आया दोस्त, सचिन जी समझ आया? आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। आगे आपके सामने है वैसा ही एक सिंपल सवाल। इस बार क्या है, इस बार आपको दिया है x माइनस वन बटा एक्स। इस बार क्या दिया है, इस बार आपको दिया है x माइनस, हाँ जी आ गया, इस बार आपको दिया है x माइनस वन बटा एक्स और आपको पहुंचना है कहाँ पर, आपको पहुंचना है एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर। क्या होगा जी, यहाँ आपका काम करता है कौन सा फार्मूला, ए स्क्वायर प्लस दो। इसके पीछे वाले में, इसके पीछे वाले में यहाँ क्या काम करता है, यहाँ काम करता है ए स्क्वायर माइनस दो। अगर आप x plus one by x से पहुंचोगे, हाँ जी डी आंसर सही है जी, अगर आप x plus one by x से पहुंचोगे एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर में, तो क्या करना है ए स्क्वायर माइनस दो। ए हमारा क्या है, जो वैल्यू है x plus one by x का। नेक्स्ट में क्या है, अगर आपको यहाँ पहुंचना है x minus one by x से पहुंचना है एक्स स्क्वायर प्लस वन बटे एक्स स्क्वायर पे, आंसर गलत है जी, आंसर तो बिल्कुल गलत है यार, हमने आपको गलती से दे दी शाबाशी कि आप सही आंसर दे रहे हो यार। डी में कहाँ से आएगा, आंसर बी है। कैसे, इसका करो स्क्वायर, सेवन पॉइंट फाइव का स्क्वायर करो और प्लस दो कौन करेगा मेरे भाई, प्लस दो कौन करेगा बताओ, इसका स्क्वायर क्या होगा? इसका स्क्वायर होगा छप्पन पॉइंट टू फाइव और प्लस दो कितना आएगा? अंठावन पॉइंट टू फाइव। बोलो समझ आया दोस्त? अगर आपको समझ आया तो आपका आंसर 56.25 कैसे आया? ये तो स्क्वायर है ना, क्या आपको स्क्वायर करना आता है इसका? अगर आपको लिखना हो 7.5 का स्क्वायर कैसे लिखोगे? ये पाँच लास्ट में है तो यहाँ पहले 25 लिखो। जितने भी पाँच वाले हैं, चाहे वो आपका पैंसठ हो, पचहत्तर हो, है ना, पच्चीस हो, पैंतालीस हो, किसी का भी अगर स्क्वायर लिखना है तो पहले आप यहाँ लिखो पच्चीस। ये सर स्क्वायर गलत कर दिए थे, अच्छा कोई बात नहीं। तो क्या आएगा पच्चीस, और ये सात है तो इस सात को ना इसके नेक्स्ट नंबर से करो गुना, तो कितना होगा? सात गुना आठ कितना? छप्पन, और एक पॉइंट है तो यहाँ पर दो पॉइंट कर दो, ऐसे निकाल सकते हो। ठीक है, तो आप ये दो सवाल समझ गए। अब अगर आप दो सवाल समझ गए तो आपको हम समझा रहे हैं एक बहुत बढ़िया चीज़। यहाँ पर हम सीखने वाले हैं इंक्रीजिंग पावर। क्या सीखने वाले हैं? इंक्रीजिंग पावर। कैसे हम पावर को इंक्रीज करके वैल्यू निकालेंगे। ठीक है, हम सीखने जा रहे हैं increasing power. X plus one by x के फॉर्म में हम सीखने जा रहे हैं इंक्रीजिंग पावर। जैसे आपका x प्लस वन बटा एक्स दिया है कितना? दो। कितना दिया है? दो दिया है। आपसे हम पूछेंगे बताओ कि x स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर कितना, जल्दी से बताओ। x पे फोर प्लस वन बटा एक्स पे फोर कितना, जल्दी बताओ। पूछेंगे x पे एट प्लस वन बटा एक्स पे एट, बताओ जल्दी से बताओ क्या क्या इसका आंसर होगा, है ना। बहुत ही प्यारा और छोटा सवाल है। जैसे आप आगे बढ़ते जा रहे हो, देखो सब क्या है, इसका स्क्वायर से यहाँ पहुँचे, इसका स्क्वायर से यहाँ पहुँचे, इसका स्क्वायर से यहाँ पहुँचे। अगर हम ऐसे जगह जा रहे हैं जहाँ हम स्क्वायर करने से पहुँच सकते हैं तो फॉर्मूला क्या काम करेगा? काम करेगा ए स्क्वायर माइनस दो। क्या काम करेगा? ए स्क्वायर माइनस दो। पहला क्या होगा आपका? दो का स्क्वायर माइनस दो, तो कितना आएगा आपका? दो आएगा। ठीक है, कितना आ जाएगा? दो स्क्वायर माइनस दो, तो चार माइनस दो। ये काम करो, दो वाला में समस्या है, दो आप छोड़ो, दो में आपका आंसर सही से नहीं आ रहा, हम आपको तीन दे रहे हैं। ठीक है, आप तीन से निकालो। फॉर्मूला क्या काम करेगा? ए स्क्वायर माइनस दो। दो वाले में ना, दो हमारा एक स्पेशल केस है, दो वाला केस भी आपको होगा, आज हम क्लास के अंत में बताएंगे कि अगर आपको x plus one by x equal to दो दिया रहता है तो x का वैल्यू क्या होता है? वन होता है। वो भी आपको सिखाएंगे हम आज, आज क्लास के अंत में हम वो पढ़ाएंगे आज, ठीक है। लेकिन पहले अगर आपको ये दिया है x plus one by x, हमें पहुंचना है x square plus one by x square पे, तो क्या होगा? तीन का स्क्वायर माइनस दो, कितना आया? सात। अब पहुंचना है नेक्स्ट, तो क्या होगा? सात का स्क्वायर माइनस दो, कितना आ जाएगा? Forty seven. अब पहुंचना है नेक्स्ट, तो क्या होगा? सैंतालीस का स्क्वायर माइनस दो। क्या आपको इसका स्क्वायर याद है? आठ, बासठ।
उसमें आंसर आ रहा था आपका? कैसे आठ बासठ आया जी? वो दो वैल्यू ना, दो एक बहुत ही स्पेशल वैल्यू है, ठीक है? वो वाले पे सवाल आपका सॉल्व नहीं हो रहा, आप सा, सारे सवाल गलत कर दिए सचिन भाई। देखो आप तीन वाला वैल्यू लो और समझो, है ना? वो जो आप करते जा रहे थे सही है आपका सर। देखो वो क्या होता है, दो का स्क्वायर करोगे और घटाओगे दो तो चार ही आएगा, ये कितना आएगा, दो ही आएगा। फिर करो दो का स्क्वायर माइनस दो करो, फिर दो आएगा। तो हर केस में वैल्यू दो है, वो एक स्पेशल केस है। वो क्या है, एक स्पेशल केस है, है ना। अब देखो जी ये आ गया, इसका स्क्वायर क्या होता है, इसका स्क्वायर होता है बाईस सौ नौ, घटाओ तो कितना आएगा बाईस सौ सात। सैंतालीस का स्क्वायर कितना होता है, बाईस सौ नौ होता है, ठीक है। तो अगर आपको यहाँ पहुँचना है तो पहुँच सकते हो। अगर आपसे पूछे बताओ एक्स पे सिक्सटीन प्लस वन बटा एक्स पे सिक्सटीन, पहुँच सकते हो सर। इसका स्क्वायर करेंगे, बाईस सौ सात का स्क्वायर करेंगे और माइनस दो। बोलो कोई समस्या है? अगर आपको आगे पहुंचना है ऐसे में तो आप पहुंच सकते हो। आप क्या कर सकते हो, पहुंच सकते हो। हम देखें दो चार आठ सोलह, ऐसे अगर आपका पावर बढ़ रहा है तो हम बस स्क्वायर माइनस टू करेंगे और पहुंचते जाएंगे। लेकिन अगर आपको ऐसे दिया हो, कैसे दिया हो, अगर आपसे निकालने का है बताओ हमें निकाल के एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब। अगर आपसे पूछे वैल्यू वही है, x plus one by x का वैल्यू को ही यूज़ कर रहे हैं, पूछे आपसे बताओ एग्जाम में इतनी जल्दी इतनी बड़ी पावर से कैसे डील करेंगे, एग्जाम में इतना बड़ा वैल्यू नहीं दिया जाएगा। आपको आज सवाल भी कराएंगे, उस सवाल में जो पावर दिया है ना और जिसका स्क्वायर पूछा है उसका आंसर कैसे निकालोगे आज सीखो। देखो एग्जाम में आपसे ना मैक्सिमम यहाँ पूछेगा, अगर आपसे ये एट वाला पूछेगा ना तो आपको ये वैल्यू देगा कितना, वन देगा, माइनस वन देगा या दो, दो तो देगा नहीं, हाँ दो भी दे सकता है, दो से क्या होता है बहुत आसान हो जाता है चीज़, ठीक है। तो आपसे ऐसा वैल्यू देगा जिसका आप निकाल सको, ठीक है। पचास के अंदर में ही आपका स्क्वायर पूछेगा और क्या दिक्कत है, आप सौ डेढ़ सौ तक के स्क्वायर कर सकते हो, लेकिन एटलीस्ट आपको सौ के स्क्वायर निकालने आना चाहिए, याद होना चाहिए पचास तक निकालने आना चाहिए आपको, सौ के आसपास भी निकाल सको आप, ठीक है। आपसे मैक्सिमम पूछेगा यहाँ तक, तो यहाँ तक कोई दिक्कत है, यहाँ तक दिक्कत तो नहीं है। चलो हमको बताओ इसका आंसर क्या है, इस पे फॉर्मूला बताओ क्या बनेगा। ओके सर, मतलब ठीक ठाक ही देगा एकदम भाई, वैसा ही देगा जो जो आपके लिए उस गिवन टाइम में पॉसिबल हो, है ना। अगर आपसे निकालने का है ये वाला, ठीक है, तो हम आपको बताए थे फॉर्मूला, क्या बताए थे, अगर आप क्यूब करने से पहुंचते हो, अगर आप यहाँ से यहाँ x plus one by x से यहाँ पहुंचोगे क्यूब में, फॉर्मूला क्या बनता है, इसका फॉर्मूला बनता है a cube minus three a. क्या बनता है, a cube minus three a. A हमारा क्या है, तीन, तो तीन का क्यूब और माइनस में क्या होगा, तीन गुना तीन, समझ रहे हो। ए क्या है, ए हमारा x plus one by x का वैल्यू है। बताओ कितना आएगा, आ जाएगा अठारह। कितना आएगा, आ जाएगा अठारह।
अगर आपसे हम पूछे बताओ x पे छः बताओ प्लस वन बटा एक्स पे छः, बताओ क्या वैल्यू होगा। अगर आपसे हम पूछे बताओ x पे छः प्लस वन बटे एक्स पे छः, इसका वैल्यू बताओ क्या होगा, जल्दी से बताओ इसका वैल्यू क्या हो जाएगा। X पे छः प्लस वन बटा एक्स पे छः, इसको कैसे निकालोगे आप? दिमाग थोड़ा सा दौड़ाओ भैया, इसको आप कैसे निकालोगे? बहुत ही सिंपल चीज़ है, इसको कैसे निकालोगे? आंसर क्या आ रहा है ये बताओ। जैसे आप अगर कहीं पहुंचना चाहो जहां आप स्क्वायर करने से पहुंच सकते हो तो वहां लगाओगे ये formula a square minus two, plus वाले में बोल रहा हूँ मैं, है ना। अगर आपको वहां पहुंचना हो जहां आप क्यूब करने से पहुंचते हो तो वहां लगाओगे a cube minus three a. उसी से जहां से पहुंचोगे वही स्टेप में लगाना है आपको, है ना, उसी को आपको ए मान लेना है, है ना। जैसे हम यहाँ से यहाँ पहुँचे तो इस केस के लिए, इस केस के लिए इसको हम ए माने और ए का स्क्वायर किए माइनस दो किए। आंसर आया सचिन जी? देखो क्या होगा इसमें, इसमें होगा अट्ठारह का स्क्वायर माइनस दो। बोलो दिक्कत है तो बताओ। तीन सौ बाईस। क्योंकि क्योंकि क्या है, हम यहाँ से अगर स्क्वायर करते हैं तीन का स्क्वायर, बताओ क्या होता है तीन का स्क्वायर? क्या होता है कि नौ होता है? तीन का स्क्वायर कितना होता है सर? एक्स पे क्यूब लिखा हुआ है, एस तीन का स्क्वायर तो नौ होता है। अगर एक्स पे आपका क्यूब लिखा है और यहाँ आपका दो लिखा है इस तरीके से, है ना, इस तरीके से लिखा है, तो बताओ ये वैल्यू क्या बनेगा? एक्स पे छः बनेगा ना। क्या बनेगा? एक्स पे छः बनेगा। एक्स पे क्या होगा? छः बनेगा। तो हम क्या है, हम यहाँ से यहाँ पहुँच सकते हैं क्या स्क्वायर करके। हम क्या कर सकते हैं, एक्स क्यूब से आपका एक्स पे छः पहुँच सकते हैं स्क्वायर करके। बोलो समझ आया दोस्त? तो हम यहाँ लगा लिए ए स्क्वायर माइनस दो। बोलो कोई तकलीफ है तो बताओ जल्दी से। हम यहाँ पहुँच गए। अगर आपसे पूछे बताओ एक्स पे नाइन प्लस वन बटा एक्स पे नाइन, अगर आपसे ये पूछे एक्स पे नाइन बटा वन, वन बटे एक्स पे नाइन, कैसे निकालोगे? तो हम जान रहे हैं यहाँ से अगर हम क्यूब करें तो यहाँ पहुँच सकते हैं। हम यहाँ से अगर क्यूब करें तो पहुँच सकते हैं। तो 18 का क्यूब करोगे आप और माइनस क्या करोगे, तीन गुना अट्ठारह। क्या करोगे, माइनस तीन गुना अट्ठारह। जो भी आंसर आएगा आपका ये आंसर है। तो आप एक बात ये समझ रहे हो कि अगर हमको नेक्स्ट स्टेप में जाना है तो हम ये देखेंगे कि वहाँ हम कैसे पहुँच सकते हैं। क्या स्क्वायर करने से वहाँ पहुँच सकते हैं हम या क्यूब करने से पहुँच सकते हैं। अगर हम स्क्वायर करने से पहुँचेंगे हाँ जी हाँ जी, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, मतलब समझ रहे हो दोस्त। और ये समझ में आया ना, ये आपका एक्स पे छः वाला कैसे पहुँचे, क्योंकि यहाँ से हम स्क्वायर करेंगे तो पहुँच जाएंगे। मामला क्लियर है जी, आगे बढ़े। तो आप देखिए कैसे हम इंक्रीजिंग पे करें। तो हम क्या किए, दो तीन चार आठ छः, हम आपको x पे पाँच, हम आपको ये नहीं बताए हैं x पे पाँच प्लस वन बटा x पे पाँच, हम आपको ये नहीं बताए, नहीं बताए ना, ये बताएंगे आगे, ये हम बताएंगे आगे। यहाँ पर ना है, ये आपको थोड़ा कंफ्यूज कर देगा, इसलिए हम इसको बताएंगे आपको आगे। ये समझ गए? ओके सर, ठीक है। अब देखो, अब हम बात करते हैं किसकी, हम बात करते हैं डिक्रीजिंग ऑर्डर की। क्या बात करते हैं, हम बात करते हैं आपसे डिक्रीजिंग ऑर्डर की। वो हम देख लिए इंक्रीज करने वाला, सब हम क्या कर रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं। अब अगर आपसे हम ये पूछें कि दिया हुआ है एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर का वैल्यू दिया है सात, क्या वैल्यू दिया है, वैल्यू दिया है सात। पूछ रहे हैं बताओ एक्स प्लस वन बटा एक्स क्या होगा, आंसर बता सकते हो उसका, इसका आंसर क्या होगा बताओ फटाफट। अगर आपसे हम ये पूछे कि x plus one by x बताओ, और आपको हम दिए वैल्यू किसका, आपको हम वैल्यू दिए एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर का, बताओ क्या होगा, बताओ जी इसका आंसर क्या होगा। आंसर थ्री। शाबाश भाई, बहुत बढ़िया। देखो इसमें क्या होगा, हम एक काम करेंगे, क्या काम करेंगे हम, एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर में यहाँ हम जोड़ेंगे दो, यहाँ भी हम जोड़ देंगे दो। अब ये दो को हम कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं x into one by x. अगर ये लिखेंगे तो कोई फ़र्क पड़ता है क्या, हम दो जोड़े हैं बोथ साइड और यहाँ पर हम लिख दिए x into one by x, तो कोई फ़र्क पड़ा, क्योंकि x x कट के क्या हो जाएगा वन, तो यहाँ हम कोई फ़र्क नहीं ला रहे हैं। अब देखो इसको आप, तो ये क्या बनेगा, ये आपका बनेगा x प्लस वन बटा एक्स का होल स्क्वायर, और यहाँ आपका आ जाएगा नौ, तो यहाँ से निकलेगा x plus one by x क्या आ जाएगा, आ जाएगा थ्री। क्या आ जाएगा, आ जाएगा थ्री। तो हाँ जी ये सही है, लेकिन बताओ सर इसका फॉर्मूला तो बताओ सर, हम कैसे पहुँच जाएं यहाँ पर, हम कैसे पहुँच जाएं यहाँ पर क्विक लगा के फॉर्मूला। तो फॉर्मूला क्या कहता है कि अगर आपको पहुंचना है अपने नीचे पावर पे, लेकिन वैसा जो आपका स्क्वायर से बना हुआ पावर है, जैसे ये स्क्वायर से पहुंचना है आपको बेस पे, है ना, स्क्वायर वाले से पहुंचना है बेस पे, तो फॉर्मूला क्या बनेगा, बनेगा आपका जो वैल्यू है, यानी वैल्यू अगर आपका ए है, यहाँ पर अगर वैल्यू ए है तो उसमें आप दो जोड़ दो और अंडर रूट कर दो। क्या करोगे आप, दो जोड़ दोगे और स्क्वायर रूट कर देंगे। हाँ भैया एकदम बहुत बढ़िया, समझ गए आप यार, है ना। तो क्या कर सकते हैं हम, यहाँ पहुंच सकते हैं आपका दो जोड़ के अंडर रूट कर दोगे। अब देखो, अब आपसे हम पूछते हैं सवाल, बहुत प्यारा प्यारा सवाल आपसे हम पूछेंगे।
देखो, अगर आपका लिखा हुआ है x पे फोर प्लस वन बटा एक्स पे फोर, दिया हुआ है आपका फोर्टी सेवन, कितना दिया है? फोर्टी सेवन। फोर्टी सेवन दिया है, आपको पहुंचना है एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर पे पहुंचो, फिर आप पहुंचो आ, कितना पहुंचो? एक्स प्लस वन बटा एक्स पे पहुंचो। पहुंचो जी, अब फटाफट इसका आंसर बताओ, कैसे पहुंचोगे दोस्त? जल्दी से मैं दोनों का आंसर बताओ। हाँ जी, इसका आंसर बता दिया सात, इसका तीन। बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। कैसे आया ये? ये आपका आया फोर्टी सेवन में आप दो जोड़ दो और अंडर रूट ले लो, ये और कितना आ गया आपका वैल्यू आ गया सात। यहाँ क्या करोगे आप, ये तो तीन आया था ना, तीन आया, तीन कैसे आया होगा? तीन आया होगा आपका सात में दो जोड़ दो और अंडर रूट ले लो, तो मतलब आप डिक्रीजिंग ऑर्डर भी सीख गए है ना, हम डिक्रीजिंग में पहुंच सकते हैं आपका सेम तरीके से, ठीक है। यहाँ कोई समस्या तकलीफ आपको नहीं है, है ना। एक चीज़ और क्या है इसमें, अगर एक एक फार्मूला आपके लिए ये भी बनता है कि अगर आपको हम x माइनस वन बटा एक्स अगर लिख दें हम आपका चार, पूछे आपसे बताओ x cube plus one but x cube x cube minus one बटा एक्स क्यूब बताओ। ये क्यूब वाले में ये स्पेशल केस है, क्यूब वाला जो है स्पेशल है, बताओ हम कैसे पहुंचते हैं। जैसे आप वहाँ पर ये किए थे कि अगर आपको x प्लस वन बटा एक्स दिया था चार और आपसे पूछा था x cube one but plus one बटा एक्स क्यूब, क्या करते थे आप? आपको याद होगा फार्मूला, फार्मूला आपके लिए क्या बनाए थे हम, बनाए थे यहाँ से आने के लिए ए क्यूब और माइनस थ्री ए, क्या बना था चार का क्यूब माइनस तीन गुना चार, तो कितना आया, आया आपका बावन। इसका उल्टा, इसका उल्टा यहाँ लगाना है, यहाँ क्या होगा, यहाँ आपका बनेगा formula a cube plus three a. अगर आपको माइनस से माइनस के क्यूब में जाना है तो a cube plus three a, अगर आपको प्लस से प्लस के क्यूब में जाना है तो फॉर्मूला क्या बनेगा, ए क्यूब माइनस ए। बोलो समझ आया दोस्त? यहाँ क्या होगा, चार का, चार का क्या होगा, चार का क्यूब होगा, चार का क्यूब के बाद प्लस में क्या होगा आपका होगा तीन गुना चार, तो कितना आ जाएगा, आ जाएगा चौंसठ बारह कितना हो गया छिहत्तर। बोलो क्लियर दोस्त, यहाँ तक समझ गए आप कैसे आप इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग पावर में आ सकते हो? बोलो समझ गए हो? समझ गए हो तो हम आपसे एक और छोटा सवाल पूछते हैं। सवाल क्या है कि अगर आपको x प्लस वन बटा x दिया है कितना, अगर आपको ये दिया है तीन, हम आपसे क्या पूछ रहे हैं बताओ हमें x minus x minus one बटा x, ये क्या है हमारा साइन चेंज वाला में।
ये क्या है हमारा, ये हमारा है साइन चेंज। एक में हम क्या किए, क्यूब वाले की डिक्रीजिंग पावर में सर गिवन वैल्यू में थ्री ए जोड़कर क्यूब रूट कर देंगे, है ना, क्यूब रूट। जैसे आपको वापस आना है डिक्रीजिंग वाला में, डिक्रीजिंग वाला वो आपका मेथड आपका सही नहीं है, वो आपको सिखाएंगे कैसे डिक्रीजिंग वाले में आएंगे, वो मेथड आपका सही काम नहीं करने वाला है, है ना। कर सकते हो थोड़ा बहुत, लेकिन आपको हम सिखाएंगे बेस्ट मेथड कैसे कर सकते हो। हम क्यूब पे पहुंचाएंगे आपको और वापस भी लाएंगे वो आसानी से, बिना फार्मूले के। इसमें आपको वापस के फार्मूला नहीं चाहिए, क्यूब वाले में वापस के लिए फार्मूला यूज़ मत करो, है ना। चलो ये देखो, अगर आपको प्लस वाले से पहुंचना है माइनस में, लेकिन सेम पावर, यहाँ पर क्या है पैरेलल पावर, या बोलते हैं उसको हम सेम पावर, क्या बोलते हैं पैरेलल पावर, या कहते हैं सेम पावर। जैसे अगर आपका दिया हो एक्स स्क्वायर, सही, एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर, अगर ये आपको दिया है पाँच, और आपसे हम पूछे बताओ एक्स स्क्वायर माइनस वन बटा एक्स स्क्वायर, तो कैसे निकालो? ये सब डिक्रीजिंग में ही आना है, क्यूब वाले में आएंगे आएंगे उसमें भी हम लेके आएंगे आपके लिए, ठीक है। देखो आप, अगर आपसे ये पूछा जाए तो बताओ कैसे निकालोगे, ये कैसे निकालोगे। देखो इसके लिए क्या फार्मूला बना रहे हैं आपके लिए हम। अगर आपको यहाँ से यहाँ जाना है तो जो दिया है उसका स्क्वायर करो, जो दिया है उसका स्क्वायर करो। अगर आपको प्लस से जाना है माइनस में, जाना है माइनस में तो माइनस करो और इसका अंडर रूट लो। अगर आपको जाना है प्लस से माइनस में तो इसका स्क्वायर करो, माइनस चार करो। माइनस चार करने से क्या मिलेगा आपको, आपको मिलेगा अंडर रूट पाँच, ये आपका आंसर। जैसे आपको पाँच से जाना है एक्स स्क्वायर प्लस वन बटे एक्स स्क्वायर से जाना कहाँ है, जाना है आपको एक्स स्क्वायर माइनस वन बटा एक्स स्क्वायर पे, तो क्या करोगे आप, करोगे यहाँ पर पाँच का स्क्वायर और माइनस करोगे चार, कितना आया अंडर रूट में इक्कीस। बोलो समझ आया दोस्त? आपके लिए फॉर्मूला हम क्या बनाएगा, आपको सेम पावर में जाना है, प्लस से माइनस में स्क्वायर करो, माइनस चार करो और लगाओ अंडर रूट, स्क्वायर करो और क्या करो माइनस चार करो, लगाओ अंडर रूट। बताओ ये कैसे आ रहा है। देखो आने का क्या है फॉर्मूला, आपने पढ़ा होगा फॉर्मूला कौन सा, कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर और प्लस फोर ए बी, ये पढ़ा है जी। दूसरा आपने पढ़ा होगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर और होता है माइनस में फोर ए बी। ये दो चीज़ आप पढ़े हो ना, इसी को हम यहाँ अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। इसी को अप्लाई करके हम ये फॉर्मूला बनाए हैं। जैसे बात करें हम ए प्लस बी, अगर हम इसको ए बोले और इसको हम बी बोले, ठीक है, हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है x और वन बटा x। तो हम कह सकते हैं कि x माइनस वन बटा x क्या होगा, इसका स्क्वायर क्या होगा, होगा x प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर और क्या होगा माइनस में फोर ए बी, तो माइनस में क्या आएगा four into A into B. अब देखो ये स्क्वायर है, ये स्क्वायर है, हमें निकालना है x माइनस वन बटा एक्स, तो क्या करेंगे, डालेंगे अंडर रूट और क्या बनेगा x प्लस वन बटा एक्स का होल स्क्वायर और माइनस में क्या है x x कटेगा तो क्या आएगा माइनस में फोर। यहाँ से ये फॉर्मूला बना है। सर हमेशा माइनस चार होगा, वैल्यू कुछ भी गिवन हो। हाँ भैया हमेशा माइनस चार क्यों होगा देख पा रहे हो, यहाँ पर फोर ए बी घट रहा है, अगर जुटेगा भी तो जुटेगा क्या फोर ए बी, ठीक है। हमेशा क्या होगा माइनस फोर होगा, कब, जब हम सेम पावर में जाएंगे प्लस से माइनस में। अब देखो इसका उल्टा, इसका उल्टा क्या है, अगर आपको x माइनस वन बटे एक्स दिया है आपको सात, ठीक है, कितना दिया है x माइनस एक्स दिया है आपको सात, पूछेगा बताओ x प्लस वन बटा एक्स। अब क्या कर रहे हो आप, आप सेम पावर में जा रहे हो, आप सेम पावर में जा रहे हो, लेकिन आप इस बार जा रहे हो माइनस से। वॉइस क्लियर नहीं आ रहा है, अब बताओ क्लियर आ रहा है voice? Suman ji voice clear आ रहा है? वॉइस क्लियर है तो बताओ, वरना कुछ करते हैं इसको उपाय। सुमन जी बता दो वॉइस क्लियर है? क्लियर आ रहा है मुझे? अच्छा जी, ओके ओके ठीक है। देखो अगर आप सेम पावर में जाओगे माइनस वाले से प्लस में, अगर आप सेम पावर में जाओगे माइनस वाले से प्लस में, तो क्या करना है, करना है क्या, अंडर रूट लगाओ, जो दिया है उसका स्क्वायर करो, जो दिया है उसका स्क्वायर करो प्लस फोर। इस बार प्लस फोर, किसी के यहाँ शायद नेटवर्क इशू होगा, हाँ हो सकता है, ठीक है। इस बार क्या होगा प्लस फोर, देखो प्लस कहाँ करना है फोर, अगर हम जाएंगे प्लस में तो प्लस फोर, अगर हम जाएंगे माइनस में, अगर हम यहाँ से यहाँ जाएंगे तो क्या होगा माइनस फोर। क्या ये बात समझ रहे हो दोस्त? अगर हम माइनस में जाएंगे तो माइनस फोर, अगर हम प्लस में जाएंगे तो प्लस फोर। कितना आ जाएगा, आ जाएगा रूट तिरपन। कितना आ जाएगा रूट तिरपन। बोलो दोस्त समझ गए? अगर समझ गए तो बताओ इसका आंसर। हम लिखें आपके लिए x पे तीन माइनस वन बटा एक्स पे तीन इक्वल टू आपको हम दे दिए कितना दे दिया आपको हम ग्यारह। कितना दे दिए ग्यारह। आपसे हम पूछ क्या रहे हैं, बताओ भैया हमको एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब, बताओ क्या होगा, क्या निकाल सकते हो दोस्तों इसको? अगर आपको सेम पावर में, आपका पहला फर्ज क्या बनता है कि आप देखो कि हम सेम पावर में काम करें कि नहीं कर रहे हैं। सेम यानी पैरेलल, यहाँ भी तीन है, तीन है, यहाँ भी तीन है तीन है, लेकिन यहाँ माइनस था, हम जा रहे हैं प्लस में। फॉर्मूला क्या है हमारा है? फॉर्मूला वही है कि लगाओ अंडर रूट पहले, ग्यारह का करो स्क्वायर, क्या करो? ग्यारह का करो स्क्वायर और जोड़ क्या दो? प्लस फोर, जोड़ क्या दो? प्लस फोर। अंडर रूट आपका वन ट्वेंटी फाइव क्या होता है जी? ये होता है फाइव रूट फाइव, ठीक है, फाइव रूट फाइव। हाँ जी, मतलब आप समझ गए। अगर आपको जाना है सेम पावर में माइनस से प्लस में या प्लस से माइनस में, अब हम आपसे पूछ रहे हैं, बताओ x पे छः प्लस वन बटा एक्स पे छः इक्वल टू आपको दिया है, इक्वल टू आपको दिया है तेईस। क्या दिया है आपको? दिया है तेईस। आपसे हम पूछ रहे हैं बताओ x पे छः माइनस वन बटा एक्स पे छः, ये बताओ जल्दी से इसका आंसर तो हम समझेंगे भैया आपका आंसर आया। सुमन जी आप भी आंसर देंगी है ना, इसका आंसर देंगी। अच्छा, सुमन नाम में कंफ्यूजन होता है कि सुमन नाम लड़की का भी होता है लड़का की भी होता है, तो पहले आप क्लियर कर देना है ना, वरना अगर मैं आपको मिसजज कर लूँ तो उसे उसके लिए मुझे आप माफ़ करना, ठीक है जी। क्या है, अगर आपको यहाँ से पहुँचना है यहाँ, अभी हमारी थ्योरी चल रही है, फिर हम सवालों पे जब कूदेंगे ना, सवाल इतनी आसानी से बनाओगे आप। देखो अगर आपको स्क्वायर पे जाना है तो क्या करते हो, प्लस टू माइनस टू करते हो, वापस आना है प्लस जोड़ के दो और फिर आप अंडर रूट डालते हो। इन सवालों को जब तक बनाओगे नहीं ना, समझ नहीं आएगा। ये फॉर्मूला फिट होता है, ये ऐसे होगा। अगर आपको याद नहीं रह रहा है, ठीक है, तो आपको ये तो पता है कि वहाँ से वहाँ पहुँचने के लिए हमको स्क्वायर करना होगा। क्या करना होगा? स्क्वायर। कितना आ जाएगा जी? चार सौ सैंतीस। सर ट्वेंटी थ्री है, ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर कितना होता है? ये विजिबल नहीं है आपको? स्क्वायर याद नहीं है अभी, बीस से ऊपर। <laughs> अच्छा भाई, अच्छा कोई बात नहीं यार। लेकिन भाई हमारे सचिन भाई नेक्स्ट क्लास में आओगे यार तो कम से कम ना तीस तक स्क्वायर का आपको याद करना होगा, ठीक है। क्या होगा स्क्वायर? इसका स्क्वायर क्या होता है? तेईस का स्क्वायर होता है पाँच सौ उनतीस, माइनस में क्या होगा? चार, कितना आ जाएगा? पाँच सौ पच्चीस। कितना आएगा? पाँच सौ पच्चीस। ये क्या होगा, अगर इससे हम कॉमन लेना चाहें पाँच पच्चीस से पच्चीस तो आएगा बाहर पाँच, पच्चीस दूना पचास और पच्चीस से कम पच्चीस, तो पाँच रूट इक्कीस हमारा आंसर। स्टेप तो समझ ही गए जो फॉलो करना है, समझ गए भाई, बढ़िया है, समझ गए। अब चलते हैं सवाल पे। अब आपके सामने हम फेंक रहे हैं सवाल। देखो अब जो सवाल आ रहा है, अभी सिंपल सिंपल सवाल है, हम जल्दी जल्दी निपटाएंगे, फिर आपको हम और कुछ सिखाते जाएंगे, आगे बढ़ते जाएंगे। तो आप समझ गए कैसे हम इंक्रीजिंग से डिक्रीजिंग में आते हैं और डिक्रीजिंग से इंक्रीजिंग में जाएंगे, कैसे हम साइन चेंज करते हैं सेम पावर में। बोलो सब क्लियर है? और जब क्लियर है तो फटाफट इसका आंसर दो। अब देखो आप जो बोलते हो ना कि सर एग्जाम में सवाल कैसे पूछेगा, एग्जाम में सवाल पूछ रहा है ये, आंसर बताओ इसका, जल्दी से इसका आंसर बताओ, हम कैसे पहुंचेंगे। सुमन जी आप भी आंसर देंगी है ना, जल्दी से आंसर बताओ इसका।
हमें क्या पहुंचना, हमें पहुंचना है चार पे। तो क्या हम डायरेक्ट पहुंच सकते हैं चार पे? नहीं, पहले हमको पहुंचना होगा स्क्वायर पे, पहले पहुंचना होगा हमको स्क्वायर पे। बताओ स्क्वायर का वैल्यू क्या होगा, x square plus one by x square, ये होगा आपका माइनस तेरह, माइनस तेरह है उसका स्क्वायर और माइनस दो, बताओ कितना आएगा, आ जाएगा एक सौ सड़सठ। क्या आ जाएगा, एक सौ सड़सठ। अब हम यहाँ से पहुँच सकते हैं एक्स पे फोर प्लस वन बटा एक्स पे फोर, तो क्या होगा एक सौ सड़सठ का स्क्वायर और माइनस दो। अब देखो जी, अब बोलोगे सर ये तो गलत है सर, हमें इसका स्क्वायर कहाँ से याद रहेगा। हाँ जी आपको याद नहीं है, SSC भी ना इतना होशियार है, बोलेगा नहीं कि इसे हम बुतरू को बोले कि भैया इसका स्क्वायर निकालो वन सिक्सटी सेवन का, ये भाई थोड़ा बड़ा नंबर पड़ जाता है जो बहुत कॉमन नहीं है। तो आपको यहाँ ना आपको हेल्प करेगा यहाँ पर ऑप्शन। आपका आंसर आया तो बताओ फटाफट, फिर बताते हैं कैसे हम इसका आंसर निकालेंगे। एक्स पे four plus one by x पे फोर कैसे निकालेंगे वो आपको हम बताएंगे फटाफट। भाई आंसर आ रहा है जल्दी से, आपका आंसर नहीं आ रहा। देखो आपको ये एकदम नहीं पूछ रहा है। देखो आपके पास ना लास्ट में सेवन है, वन है, थ्री है, वन है, हमारे पास दो ऑप्शन में अटक रहा है वन, लेकिन हम पहले देखेंगे ये बताओ कि आपका ये नंबर होगा इसका हम स्क्वायर करेंगे, क्योंकि लास्ट में सात है तो जो भी आपका आएगा यूनिट डिजिट वो कितना आएगा, सात से कितना होता है उनचास, तो लास्ट में नौ आएगा। इसका स्क्वायर करने पर जो भी नंबर आएगा उसका लास्ट डिजिट, उसका यूनिट डिजिट क्या होगा, नौ होगा। और जब आप नौ में घटाओगे दो तो क्या आएगा लास्ट में आपका सात आएगा। आगे कुछ भी हो हमें नहीं पता, लेकिन लास्ट में क्या आएगा सात। बताओ कहीं और लास्ट में सात है तो बस ऑप्शन नंबर ए में हमारा आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर ए सत्ताईस आठ सौ अट्ठासी। बोलो दोस्त समझ गए सचिन जी, आप समझ गए ना? यहाँ हमसे वो इसका स्क्वायर नहीं पूछ रहा है, हमसे पूछ रहा है भाई बुद्धि लगाओ यार, ऑप्शन देखो कितना आपको ऑप्शन दिए हैं, देखो तो कम से कम यहाँ हम यूज कर रहे हैं यूनिट डिजिट, इसका स्क्वायर में क्या आएगा लास्ट में नौ आएगा और माइनस दो करेंगे। अगर आप समझ गए तो इसका आंसर आप बताओगे फटाक से, जल्दी बताओ इसका आंसर। सेम सवाल इस बार क्या है, माइनस से आपको जाना है, आगे बढ़ना है, है ना। पहले आप ये माइनस है x minus one by x है, वहाँ पर x plus one by x था, पहले आप ये निकालो फिर इसके बाद ये निकालो। जल्दी से इसका आंसर तो सचिन भाई फटाफट, इसका आंसर फटाफट। देखो जब माइनस से हम जाते हैं आगे, आपको पहले बताए थे x plus one by x से पहुंचना है x square plus one by x square पे, तो क्या करते हैं ए स्क्वायर माइनस टू। अगर हम x minus one by x से भाई शाबाश यार, आंसर निकाल दिए सच में। देखते हैं क्या होगा, ग्यारह का स्क्वायर और क्या होगा, प्लस दो की माइनस दो, यहाँ होगा प्लस दो, कितना आया एक सौ तेईस, तो एक सौ तेईस का स्क्वायर होगा और माइनस दो। आ रहा है जी आंसर तो आपका नहीं आया। क्या होगा आंसर, तीन तीन नौ में दो गया सात, लास्ट में क्या आएगा, लास्ट में आपका डिजिट आएगा सात। ये क्या है, लास्ट डिजिट है। क्यों गड़बड़ हो रही है भाई साहब? सी आंसर बोलो, समझ गए दोस्त? यहाँ आपने गलती करी होगी, जब भी आप x minus one by x से पहुंचोगे ना तो ए स्क्वायर प्लस टू होता है, उसके बाद जो फॉलो करोगे, क्योंकि अब आप प्लस से प्लस में जा रहे हो तो फिर माइनस टू चलेगा। अरे सर प्लस माइनस कंफ्यूज हो जाते हैं लास्ट में जाकर, कोई दिक्कत नहीं, प्रैक्टिस करो भाई, सवाल का लगाओ, है ना, फिर आपको दिक्कत कभी नहीं होगी। आप जो क्लास करते हो, क्लास के बाद ना उस पीडीएफ को, जो आपको पीडीएफ मिल जाएगी, मेरे ख्याल से आज हो जाएगी अपलोड, कुछ है मतलब इशू चल रहा है, ठीक है, तो हो जाएगा, है ना। प्रैक्टिस करोगे और वीडियो देख लो, जहाँ दिक्कत आए दोबारा वीडियो देख सकते हो, है ना। चलो आगे बढ़े, आगे हम आपके सामने फेंक रहे हैं ये सवाल, ये बताओ इसका आंसर बताओ। अभी आपको हम सारा सवाल ऐसा कराए हैं, पहले हम सारे सवाल का बेसिक बता दिए हैं, हम कैसे पहुंच रहे हैं, ठीक है। अगर आप ये वाला इसका फॉर्मूला भूल जाते हो तो आपको याद तो ये रखना है कि यहाँ से यहाँ पहुँचने के लिए, जहाँ आप फार्मूला भूल जाओ कि क्या करते हैं, तो आप ये देख सकते हो कि यहाँ से यहाँ पहुँच सकते हैं कैसे, होल क्यूब करके। यहाँ आपको हम फार्मूला नहीं बता रहे, फार्मूला इसका बनेगा क्या, ए क्यूब और प्लस थ्री ए, क्या बनेगा, A cube plus three A formula. लेकिन जहाँ आप फार्मूला भूल जाओ, ऐसे भूलना नहीं है, लेकिन भूल जाओ तो बताओ क्या होगा, इसका करो होल क्यूब, क्या करो, x minus one by x का करो होल क्यूब, यहाँ पर क्या होगा, सात बटे तीन का होल क्यूब। बताओ कोई तकलीफ नहीं, क्या आएगा, एक्स क्यूब माइनस वन बटे एक्स क्यूब माइनस क्या होगा, three into x into one बटा एक्स और इंटू क्या आएगा, एक्स माइनस वन बटा एक्स, यहाँ क्या आएगा, सात का क्यूब कितना होता है, ये आपका होता है तीन सौ तैंतालीस और बटे में क्या आएगा, बटे में आएगा सत्ताईस, बटे में क्या आएगा, बटे में आएगा सत्ताईस। एक्स से एक्स कटा, इसका वैल्यू कितना दिया है, इसका वैल्यू दिया है आपका सात बटे तीन, कितना दिया है, सात बटे तीन। देखो अगर सात बटे तीन इसका वैल्यू है तो यहाँ तीन से ये तीन काटो, कितना आया सात, सात भेजो उधर, सात क्या करना है आपको, सात भेज देना है उधर। तो अगर आप एक्स क्यूब माइनस वन बटा एक्स क्यूब निकालना चाहो तो आपका सात उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, क्या हो जाएगा, प्लस में। तो जो वैल्यू बनेगा बनेगा तीन सौ तैंतालीस बटा सत्ताईस और प्लस में सात, प्लस में क्या बनेगा, प्लस में बनेगा सात। कितना आएगा, सत्ताईस सत्ताईस कितना होता है, एक सौ एक सौ उनासी होता है ना, सत्ताईस तिया इक्यासी, सात सत्ते उनचास, उनचास, सात दोनों चौदह, चार अट्ठारह, एक सौ नवासी और प्लस कितना, तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ बावन आएगा, चार सौ बत्तीस, पाँच सौ बत्तीस बटा सत्ताईस, कितना आया, पाँच सौ बत्तीस बटा सत्ताईस। अब इसको सॉल्व करना है, सत्ताईस से कम सत्ताईस आएगा, उन्नीस बार लगा तो कितना आएगा, सत्ताईस नंबर कितना होता है, सौ होता है तैंतालीस, तैंतालीस और यहाँ पर आपका है दो सौ बासठ, तो आएगा आपका उन्नीस बटा सत्ताईस। हमारा आंसर ऑप्शन नंबर बी। बोला आपका आंसर आया कि नहीं आया ऑप्शन नंबर बी। ये हम बताए आपको फुल प्रोसेस, आप ऐसे कर सकते हो। ये याद रखना ज़रूरी है कि अगर आप भूल जाओ तो इतना बेसिक में आपका दिमाग में हो, वहाँ पहुँचना है तो हम होल क्यूब करने से या होल स्क्वायर करने से पहुँचते हैं। अब बात करते हैं फार्मूले की। बताओ फार्मूला क्या कहता है? फार्मूला कहता है A cube plus three A. Formula क्या कहता है? फार्मूला कहता है A cube plus three A. A क्या है हमारा? ए हमारा है सात बटे तीन, तो इसका क्यूब करो और प्लस क्या करोगे? प्लस करोगे थ्री इंटू क्या होगा ए, तो सात बटे तीन। बताओ हम सेम काम पे पहुँचे कि नहीं पहुँचे? बताओ हम सेम जगह पहुँचे कि नहीं पहुँचे? यहाँ हम शॉर्ट पहुँचे, यहाँ पहुँचे तीन तैंतालीस बटा सत्ताईस और प्लस सात। फिर करने से तो आंसर वही आएगा। अगर फार्मूला डायरेक्ट भूल गए तो ये फार्मूला यूज़ नहीं करें, क्योंकि इतने में तीन क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे सर। <laughs> अरे भाई ये करना भी बहुत आसान है, ठीक है। हम बहुत बार एग्जाम में ऐसे भी सॉल्व किए हैं, कोई तकलीफ नहीं होती करने में, ठीक है। बिल्कुल हाँ, फार्मूला आप वही आप नहीं भूलोगे जब आप इसका प्रैक्टिस करोगे। चलो कोई नहीं, आगे सॉल्व करो। इसको बताओ, इसको बताओ, इसका फार्मूला क्या है? प्लस से जा रहे हैं उसका प्लस वाले क्यूब में फार्मूला क्या है? फार्मूला है आपका A cube minus three A. क्या है formula? A cube minus three A. Formula ना भूलने का एकमात्र रामबाण उपाय क्या है? उस पे बेस्ड बहुत सवाल कर लो। जैसे आप एक फार्मूला पे बेस्ड अगर आप पंद्रह सवाल कर लेते हो तो फार्मूला का मजाल नहीं है कि आपके दिमाग से बाहर निकल जाए, ठीक है। चलो क्या होगा अगर हम निकालना चाहें एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब, यहाँ पर वैल्यू दिया हुआ थोड़ा सा अच्छा वाला वैल्यू, ये लेटेस्ट सवाल है, सीजीएल प्री का सवाल है 2021 वाले का लेटेस्ट सवाल, ठीक है, इसलिए इतना अच्छा वैल्यू दिया है। पहले क्या वैल्यू आता था? पहले आता था तीन चार, तो उसका वैल्यू क्या है ना, आदमी को था रटा हुआ है ना, तीन का वैल्यू क्यूब में पूछेंगे अठारह होगा, चार का पूछेंगे बावन होगा, ऐसे याद हो जाता है वैल्यू सॉल्व करते करते, ठीक है। ये क्या होगा आपका ए क्यूब, तो क्या होगा ग्यारह बटे पाँच का क्यूब और माइनस में क्या होगा तीन इंटू ग्यारह बटे पाँच, कितना आएगा तेरह सौ इकतीस बटा पाँच, आपका होगा पाँच से आएगा क्यूब कितना एक सौ पच्चीस, कितना आएगा एक सौ पच्चीस, माइनस में क्या आएगा आपका तैंतीस और बटा पाँच है।
देखो अब क्या है, अगर आप इसको सॉल्व करना चाहो आसानी से तो क्या करो, यहाँ इंटू करो पच्चीस से, यहाँ इंटू करो पच्चीस से, इससे क्या हमारा बेस हो जाएगा सेम, हमारा बेस हो जाएगा सेम। अब करते हैं इसको गुना, बताओ क्या आएगा, पच्चीस दिया कितना आ रहा है पचहत्तर, कितना पचहत्तर, पचहत्तर सात कितना आएगा बयासी, यहाँ पर आठ सौ पच्चीस आया, यहाँ पर आपका तेरह सौ इकतीस, घटाओ इसको और बटा आएगा आपका एक सौ पच्चीस। ऐसे क्या होता है, एलसीएम लो या फिर आप ऐसे कर दो, बेस सेम बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कितना आ जाएगा देखो तो ग्यारह में पाँच गया छः, बारह में दो हो गया दो, तेरह में आठ गया पाँच, पाँच सौ छः बटा एक सौ पच्चीस, पाँच सौ छः बटा एक सौ पच्चीस। अगर हम ये करें तो हमारा आंसर आएगा ये, क्योंकि एक सौ पच्चीस को अगर हम भाग देंगे इससे तो आएगा चार बार में पाँच सौ, बचेगा छः और बटा एक सौ पच्चीस। ये ना आपके सामने हम जो सवाल रख रहे हैं सारे अच्छे सवाल हैं, है ना, सारे अच्छे सवाल हैं। और सी जी एल दो हज़ार इक्कीस के प्री वाले या सी एच एस एल दो हज़ार इक्कीस के प्री वाले सवाल हैं, ये दोनों सवाल हैं। तो सवाल का लेवल क्या है ना, हर साल थोड़ा सा चेंज करता है। सवाल में कुछ ऐसा नहीं कर रहा, आपसे वही पूछेगा, बस थोड़ा सा डेटा में वो करेगा छेड़छाड़, है ना। क्या करता है, यहाँ आपको फ्रैक्शन दे दिया, पहले था आता था यहाँ पाँच लिखा हुआ है, ये पूछ रहा है, तो आसान था करना वो चीज़। दोस्त समझ रहे हो दोस्त, आगे बढ़ जाए, आपका आंसर नहीं आया इस बार। चलो नंबर सात का आप बताओ, नंबर सात कैसे सॉल्व करो। देखो नंबर सात जो है बहुत ही सुंदर, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। सुंदर किस लिए है मैं बताता हूँ। देखो जो दिया हुआ है उसको हम ध्यान से देखेंगे, जो दिया है उसको देखते हैं हम ध्यान से। थ्री एक्स और टू निकालना उधर है ना, ये दिया आपके पास, ये दिया है, निकालना है, निकालना क्या है, निकालना है थ्री एक्स और नीचे निकालना है two x square plus two minus five, minus क्या फाइव एक्स हमें निकालना है। देखो इसमें क्या है ना, आपको एक चीज़ नहीं दिखेगी, हमें बहुत बढ़िया से दिखती है, क्या कि हम सर क्लास कितने बजे तक चलती है अपनी, जनरली क्लास चलती है तीन से पाँच, लेकिन आज क्लास हमारी देर से शुरू हुई है, तो हम तो उम्मीद है खींचने का प्रयास करेंगे, अगर आप साथ दोगे तो हम इसको साढ़े पाँच तक आराम से खींचेंगे, ठीक है। चलो इसका आंसर बताओ कैसे निकालेंगे कोई इसका आंसर। ये बोलोगे सर इसको कैसे निकाले, हमें तो वैल्यू नहीं पता एक्स का है, तो आपसे वैल्यू एक्स का पूछ भी नहीं रहा है, इसके बिना हम निकाल लेंगे। कैसे निकालेंगे देखो, अगर ऐसा सवाल देखो तो माइंड में घंटी बजनी चाहिए कि हम क्या करें पता है, हम ये करेंगे ऊपर नीचे हम क्या करेंगे एक्स से डिवाइड करेंगे। यहाँ पर डिवाइड किए एक्स से, नीचे भी two x square mine plus two minus five x में हम क्या करेंगे नीचे भाग दिए एक्स से। हम क्या किए अंश और हर में दोनों में एक्स एक्स से भाग दे दिए। दोनों में एक्स एक्स से भाग देने से बताओ क्या बनेगा, यहाँ बनेगा ऊपर में क्या होगा, ऊपर में आएगा तीन, एक्स से एक्स कट जाएगा, एक्स से एक्स कटेगा बनेगा तीन। अब देखो यहाँ पर अगर एक्स से भाग दें इसमें तो यहाँ आएगा टू एक्स, यहाँ आएगा दो बटा एक्स और यहाँ आएगा माइनस में पाँच। बोलो यहाँ तकलीफ है, हम इससे यहाँ लिखें, बोलो तकलीफ है जल्दी बताओ फिर समझाएंगे। अगर आप ये समझ गए ना फिर आपके लिए सब कुछ आसान है।
यहाँ से जो हम यहाँ लिखें, बोलो कोई तकलीफ है तो बताओ, जल्दी बताओ दोस्त, बोलो भाई सचिन भाई, कोई तकलीफ नहीं, ठीक है, चलो ठीक है। अब देखो ध्यान से, वो क्या लिखा है, ऊपर लिखा है तीन। देखो अगर यहाँ से हम कॉमन लें दो, दो कॉमन लें तो क्या आएगा, एक्स प्लस वन बटा एक्स और माइनस क्या पाँच, माइनस पाँच। अब आपको सवाल दिख रहा है बढ़िया। अब देखो जो दिया है, क्या दिया है, x plus one by x दिया है पाँच, तो यहाँ हम पुट कर सकते हैं पाँच, तो क्या होगा तीन बटे दो गुना पाँच माइनस पाँच, तो कितना आंसर तीन बटा पाँच। देखा सवाल, सवाल ये पूछेगा सर आपसे, तो सवाल क्या हार्ड पूछ रहा है, सवाल हार्ड नहीं पूछ रहा है, बस आपकी नज़र चेक करता है, है ना। SSC आजकल कर क्या रहा है, बोलता है तुम क्या पढ़ो, है ना, तुम x plus one by x से x square plus one by x square निकाल सकते हो, ये पढ़े हो ना, चलो निकाल के बताओ, वही चीज़ पूछेगा, है ना। बस आपको हल्का सा गुमराह करना चाहेगा, आपको गुमराह नहीं होना क्योंकि आपने प्रैक्टिस करी है। अगर जो अच्छे से सवाल प्रैक्टिस कर लेता है प्रीवियस ईयर के, है ना, और अच्छे से कंसेप्ट सारे पढ़ लेगा तो सवाल एग्जाम में कर देगा, है ना। कुछ नया भी आएगा तो उसमें भी वो कर देगा, कुछ नया सवाल भी आपसे कराएंगे हम, ठीक है। आंसर आया तीन बाय पाँच। अगर आप समझ गए शर्मा जी ना, चलो इसका आंसर बताओ। नंबर आठ, सचिन भाई शर्मा हमारे, इसका आंसर बताओ। X plus one by x दिया है दस, इसको ध्यान से घूरो, ठीक है, घूरो इसको। ये लिखा हुआ है क्या, लिखा हुआ है सेवन एक्स और x square plus one minus eight x. हम लिख नहीं रहे हैं, हम आपको बोल क्या रहे हैं, ऊपर नीचे से एक्स कॉमन ले, एक्स क्या डिवाइड कर दो। ऊपर अगर हम डिवाइड करेंगे, अगर हम ऊपर डिवाइड करते हैं तो क्या आएगा, सेवन आएगा। अगर हम नीचे करें डिवाइड, हम क्या करें, नीचे डिवाइड करें तो यहाँ पर आएगा एक्स, यहाँ आएगा वन बटा एक्स, यहाँ आएगा वन बटा एक्स और यहाँ आएगा माइनस एट। क्या आएगा, यहाँ आएगा माइनस में एट। यहाँ से यहाँ हम कैसे पहुंचे, हम पहुंचे एक्स से भाग देकर, ठीक है, किसमें, अंश और हर दोनों में, ठीक है, दोनों में। बहुत बढ़िया भाई, ये कितना है, दस है, दस में आठ गया दो, तो सात बटे दो यानी थ्री पॉइंट फाइव। ये सारे लेटेस्ट सवाल हैं, मैं आपको एग्जाम्पल में जो देता हूँ ना, ये सारे लेटेस्ट सवाल लेके आता था कि आप देखो जो मैं पढ़ाया उसका उपयोग ये कैसे कर रहे हैं, ठीक है, मतलब आप समझ गए। चलो इसका आंसर, एक और सवाल वैसा ही, इसका आंसर हम बता नहीं रहे, जल्दी इसका, इसका फटाक से आंसर दो, हमें तो आंसर दिख जाता है। आप देखो ऊपर देखो पाँच दिख रहा है, नीचे क्या है x plus one by x बनेगा आठ में छः गया दो, आंसर हमारा आ गया कितना, जल्दी बताओ सचिन शर्मा भाई, जल्दी बताओ।
नंबर नौ का आंसर फटाफट बताओ क्या होगा। बहुत बढ़िया भाई, शाबाश। ऊपर क्या है? ऊपर पाँच है, यहाँ पर x plus one by x बनेगा, x plus one by x बनेगा, यहाँ पर छः बनेगा, तो आएगा पाँच और आठ माइनस छः आपका दो, तो पाँच बटे दो यानी आपका टू पॉइंट फाइव। बढ़िया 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 भाई। नंबर दस, नंबर दस क्या है? नंबर दस आपके पास है ये, आपको क्या है, आपके पास दिया हुआ है x माइनस वन बटा एक्स। क्या दिया हुआ है? X माइनस वन बटा एक्स, और आपसे पूछ रहा है बताओ एक्स स्क्वायर माइनस वन बटा एक्स स्क्वायर। इसको सॉल्व करने का दो तरीका है, आपको हम दोनों बताएंगे। देखो पहला तरीका क्या है कि पहले हम निकाल लें एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर। बोलो क्या होगा? ये आपका हो जाएगा ग्यारह का स्क्वायर करो कितना आ जाएगा, एक सौ इक्कीस, और प्लस में आएगा दो तो आएगा कितना, एक सौ तेईस। कितना आएगा, एक सौ तेईस। तेईस आ गया, अंडर रूट रहेगा क्या? नहीं, एक सौ तेईस रहेगा। क्या रहेगा, एक सौ तेईस। ये हम निकाल लिए। अगर आप बोले कि आप बताओ भैया एक्स स्क्वायर माइनस वन बटा एक्स स्क्वायर, तो याद करो हमारा बताया हुआ फॉर्मूला आपको। यहाँ हम पहुँचे किससे, यहाँ हम पहुँचे ए स्क्वायर प्लस दो से। हम बार बार याद करा चलते हैं आपको फॉर्मूला। अब देखो अब क्या है, सेम पावर है। देखो यहाँ और यहाँ को अगर आप ध्यान से देखो ये दोनों को, तो पावर सेम है, बस हम साइन चेंज कर रहे हैं, प्लस से जा रहे हैं माइनस में, तो क्या होगा, पहले लगाओ अंडर रूट, पहले लगाओ क्या, अंडर रूट लगाओ पहले। क्या करोगे दोस्त, पहले लगा दोगे अंडर रूट, और क्या करोगे, और करोगे इसका करोगे स्क्वायर। क्या करोगे इसका, इसका करोगे स्क्वायर, 123 का स्क्वायर करो और माइनस करोगे चार। गलत कर जा रहा है यार, ग्यारह वैल्यू दिया था, ग्यारह गुना पाँच बटा तीन। भाई तरीका एकदम सही है, ठीक है, लेकिन ये तरीका देखो आप कैसे इस पे पहुंच रहे हो। तरीका क्या है, इसका स्क्वायर करोगे फिर माइनस पाँच करोगे, जो भी आपका वैल्यू आएगा निकल के आपका वैल्यू आएगा। अगर हम इसका स्क्वायर कर दें, हमें इसका स्क्वायर भी लिखना आता है, बताओ क्या वैल्यू आएगा। वैल्यू आएगा आपका तेईस का स्क्वायर कितना होता है, पाँच सौ उनतीस होता है, पाँच सौ उनतीस होता है, और यहाँ आपका आएगा तेईस, एक सौ आएगा छियालीस, तो आएगा एक सौ इक्यावन, एक सौ इक्यावन और उनतीस आएगा, माइनस करेंगे चार तो आएगा पंद्रह हज़ार एक सौ पच्चीस, ये आपका वैल्यू आएगा। अगर हम ये निकालें तो क्या आएगा, रूट अंडर आएगा आपका पंद्रह हज़ार एक सौ पच्चीस, जिसको अगर हम सॉल्व करें पता है क्या आएगा, आएगा आपका पचपन रूट पाँच।
ये एक तरीका है। ये लगा सर अरे बाप रे बाप, इसका स्क्वायर निकलवाओगे, इतना कराओगे, ठीक है, ये आपका एक तरीका था। सेकंड तरीका क्या कहता है वो देखो, ये तरीका समझ रहे हो दोस्त, ये आपका तरीका है जहाँ पर अगर आपका वैल्यू बढ़ा दिया है तो आपको समस्या हो जाएगी, है ना, समस्या हो जाएगी। अब देखो इसको सॉल्व करने का दूसरा तरीका क्या बनता है, ये आप ध्यान से देखो। जैसे हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है एक्स स्क्वायर माइनस वन बटा एक्स स्क्वायर। हमें ये निकालना है एक्स स्क्वायर माइनस वन बटा एक्स स्क्वायर। ध्यान से देखना भाई, क्या है ये, ये आपका a square minus b square है, तो हम कह सकते हैं ये कुछ और नहीं, ये आपका एक्स प्लस वन बटा एक्स है, इंटू में क्या है एक्स माइनस वन बटा एक्स है, इंटू में क्या है एक्स माइनस वन बटा एक्स। सेम चाहिए दोस्त, है ना। देखो हमारे पास क्या, हमारे पास ये है, हमारे पास ये है, हमें बस ये निकालना है। हमें क्या करना है, हमें बस वो निकालना है प्लस वाला। तो बताओ x plus one by x क्या लिखोगे, ये लिखोगे इसका स्क्वायर। क्या लिखोगे दोस्त, ये लिखोगे इसका स्क्वायर। तो इसका स्क्वायर लिखो और क्या करो, प्लस जोड़ो चार। बताओ कितना हो जाएगा, आ जाएगा 125। तो इसको लिख सकते हैं हम 125 आएगा ना, रूट अंडर कितना आएगा 125। तो कह सकते हैं ये कुछ और नहीं, ये आपका पाँच रूट पाँच है। ये क्या है, पाँच रूट पाँच है। अब क्या आपको निकालना है ये, और इसका वैल्यू क्या आएगा, एक्स स्क्वायर माइनस वन बटा एक्स स्क्वायर क्या होगा, x plus one by x, जो कितना आया पाँच रूट पाँच आया। इंटू में क्या होगा, x minus one by x कितना है ग्यारह, तो ग्यारह कितना वैल्यू आएगा पचपन रूट पाँच। कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर बी। बोलो दोस्त समझ आया? इसका दो तरीका था, हमने आपको दोनों बताया। एक तरीका क्या है कि पहले हम x square plus one by x square कर ले, फिर वहां से हम जाएं पैरेलल पावर में, वो भी निकाल सकते हैं। दूसरा क्या है, हम ये देखें ये कैसे बना है उसको देखें, और हम यहाँ से x minus one by x से पहुंचेंगे x plus one by x पे, लगाएंगे पैरेलल पावर वाला कॉन्सेप्ट, और क्या करेंगे ए स्क्वायर में प्लस फोर लगाएंगे, अंडर रूट करेंगे। बोलो दोस्त समझ आया? समस्या है, तकलीफ है तो बताओ दोस्त, समझ आया जल्दी बोलो, या रिपीट करने अगर आप चाहते हो रिपीट कर दे हम, तो हम रिपीट भी कर देंगे एक बार। हम्म, टफ लग रहा है? अरे टफ बिल्कुल नहीं है सर, बिल्कुल नहीं है, कोई समस्या नहीं है, है ना। बस आपको देखना है जो निकालना है वो कैसे बन रहा है। वो बन रहा है आपका इससे इससे, ये पता है, ये निकालना है। तो आपको x minus one by x से हम x plus one by x जाना सिखा दिए हैं पहले ही। कहाँ सिखाए देखो, आपको हम सिखाए हैं जाना पैरेलल पावर में, आपको हम सिखाए हैं जाना पैरेलल पावर में कहाँ पर आजा भाई, हाँ देखो ये सिखाए आपको कि अगर हम माइनस से जाना है प्लस में, अरे ये नहीं है यार, अगर आपको माइनस से जाना है प्लस में, ये देखो सिखाए थे ना, माइनस से जाना है प्लस में, तो क्या करते हैं हम इसका स्क्वायर किए प्लस फोर। अगर उल्टा जाना है माइनस में जाना है तो हम माइनस फोर करेंगे, जाना है प्लस में सेम पावर में तो हम करते हैं प्लस फोर। ठीक है जी।
अभी आपको रखना है थोड़ा पेशेंस, फिर आपकी सारी तकलीफ़ें हो जाएंगी दूर। फिर क्या होंगी, आपकी सारी तकलीफ़ें हो जाएंगी दूर। आप थोड़ा स्पीड में पढ़ा रहे हैं सर, समझ तो सब सब आ रहा है, कैचअप करने में टाइम लग रहा है। अरे कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, बस समझो ध्यान से भाई, है ना। हम थोड़ा स्पीड भी कम कर देंगे। देखो अब आपको ये दिया हुआ है, है ना, और आपको ये निकालना है। आपको दिया है x square plus one by x square कितना है, तेईस। कितना है, तेईस। आपको निकालना है एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब। आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब, ये निकालना है। बताओ हम कैसे निकालें। निकालने का देखो उपाय है कि आप देख रहे हो कि x cube plus one by x cube हम कैसे पहुंचेंगे। हम पहुंच सकते हैं तभी जब हमको मिला हुआ है x plus one by x, क्योंकि हम जानते हैं यहाँ से हम लगा देंगे a cube minus three a और पहुँच जाएंगे। हम यहाँ से ना डायरेक्ट यहाँ नहीं पहुँच सकते, पहले हमको पहुँचना होगा इसके पास। कहाँ पहुँचना होगा, पहले हमको पहुँचना होगा इसके पास, x plus one by x के पास, फिर पहुँच सकते हैं यहाँ। तो यहाँ हम पता है क्या कर रहे हैं, यहाँ हम डिक्रीजिंग भी करेंगे और फिर इंक्रीजिंग दोनों यूज़ करेंगे। बताओ कैसे कर रहे हैं, देखो ध्यान से, देखो ध्यान से भाई, एकदम समझाने का हम पूरा प्रयास करें ताकि आपको तकलीफ बिल्कुल ना हो। आप बिगिनर हो, फ्रेशर हो, रिपीटर हो, आपको तकलीफ एकदम ना हो, हम इसका पूरा भरपूर प्रयास करते हैं। देखो क्या है, x square plus one by x square, x square plus one by x square क्या है आपका दिया है तेईस। आपको पहुंचना है डिक्रीजिंग पावर में, तो क्या होगा जी, तेईस में जोड़ दो दो और ले लो अंडर रूट। दिखाई दे शुरू में भाई, अरे भाई शाबाश भाई, भाई शर्मा यार समझ गए तुम यार। कितना आया पच्चीस, तो आया पाँच। अब ये पाँच है, हमें लिखना है एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब। क्या आएगा आपका, a cube minus three into five, कितना आ जाएगा एक सौ, कितना आ गया एक सौ दस। बहुत बढ़िया भाई, एक सौ दस है आंसर, एकदम सर एकदम यार आप समझ गए। तो आपको कहाँ से कहाँ पहुँचना है, कैसे पहुँचना है, रास्ता आप चूज करोगे, है ना। यहाँ से हम जाएंगे इसमें, फिर इसमें। बहुत बढ़िया, मतलब आप समझ रहे हो दोस्त। अब हम ये बोल सकते हैं हाँ आप समझ रहे हो। अच्छा बताओ आपकी एज कितनी है और आपका ऑनर्स क्या है, आप किस ईयर में हो, क्योंकि आप आपने बताया था कि आपकी ग्रेजुएशन नहीं हुई है, है ना। बताओ जी, बताओ बताओ, क्योंकि आप एक्टिव लग रहे हो और एक्टिव अगर इतने पहले से हो तो फिर तो भैया आप फोड़ोगे लाइफ में, है ना। ग्रेजुएशन के पहले बंदा अगर सीजीएल का कोर्स ले रहा है, बीए थर्ड ईयर, अच्छा भाई थर्ड ईयर में हो तो बढ़िया है, नाइनटीन, बहुत सही भाई, एकदम सही।
हमारी भी जो ग्रेजुएशन है वो ही है 2019 में, तो अभी अराउंड चार साल हो गए हमारे ग्रेजुएशन के, चार साल होने वाले हैं, हुए नहीं एक्चुअल में, तीन ही साल हुए हैं ग्रेजुएशन को, है ना। बहुत बढ़िया भाई। देखो आपके सामने एक और सेम सवाल देखो दिख रहा है, आपके पास दिया है पावर दो का, बोला है पावर तीन पे जाओ। पावर दिया है दो का, बोला है पावर तीन पे जाओ। कैसे जाओगे? सेम उपाय। पहले हम जाएंगे किस पे? पहले हम जाएंगे x plus one by x पे। पहले हम कहाँ जाएंगे? पहले हम जाएंगे x plus one by x पे। जल्दी आंसर बताओ, मेरे सॉल्व करने से पहले आपका आंसर आना चाहिए। क्या आएगा जी? ये आएगा अट्ठारह प्लस दो और अंडर रूट, तो कितना आएगा? बीस। तो बीस क्या होता है? बीस आपका जो है रूट बीस क्या होता है? दो गुना दो गुना चार गुना पाँच, तो ये आपका आएगा दो रूट पाँच। अब हम जाएंगे कहाँ? हम जाएंगे क्यूब पे। हम जा रहे हैं क्यूब पे। तो क्यूब क्या होता है दोस्त? क्यूब होता है a cube minus three a. तो दो रूट पाँच का क्यूब और माइनस में क्या होगा? तीन इंटू दो रूट पाँच। अगर आप करते हो क्यूब दो का तो आएगा आठ, अगर आप क्यूब करते हो रूट पाँच का तो आएगा पाँच रूट पाँच। तो यहाँ आया आपका चालीस रूट पाँच। अगर ये तकलीफ आ रहा तो बताओ। देखो दो रूट दो, दो रूट पाँच को लिखेंगे हम तीन बार, हम लिखते हैं तीन बार, यही ना क्यूब है, यही क्यूब है। देखो तो क्या दो दो चार दूना आठ, चार दूना कितना आएगा? चार दूना आएगा आठ, और ये पाँच पाँच मिलके बनाएगा पाँच, चालीस और चालीस रूट पाँच। तो हम ऐसे लिख दिए चालीस रूट पाँच, ऑप्शन नंबर सी। अरे वाह भाई वाह भाई वाह, बहुत बढ़िया, चालीस रूट पाँच। माइनस में क्या आएगा आपका? छः रूट पाँच, तो चौंतीस रूट। मतलब भाई समझ रहे हो, समझ रहे हो है ना। बीए है, सब्जेक्ट कौन सा है भाई, मेजर क्या है, ऑनर्स क्या है आपका? चलो आगे बढ़ो और इसका बताओ, और पहले अपना सब्जेक्ट लिखो, सब्जेक्ट विथ आंसर, ठीक है। क्या है देखो, ये सवाल देखोगे बोल के सर इसमें कहाँ दिया है x plus one by x, हमें ये निकालने बोल दिए। अब ये देख के डरना मत भाई, ये माइनस तीन लिखा हुआ है, ये क्या है एक्स क्यूब लिखा है और यहाँ लिखा है एक्स पे माइनस तीन। अगर आप नए हो, नहीं जानते हो, तो एक्स पे माइनस तीन क्या होता है? जैसे अगर लिखा हुआ है एक्स पे माइनस पाँच, तो ये कुछ और नहीं, ये है वन बटा एक्स पे पाँच। ये कुछ और नहीं, क्या है वन बटा एक्स पे पाँच। अगर पावर लिखा है माइनस में, मतलब वन बटे में वो पावर है। जैसे अगर लिखा हुआ है ए पे लिखा हुआ है माइनस दस, इसका यही मतलब है। हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, इंग्लिश, अरे भाई हम पूछे सिर्फ ऑनर्स कौन सा है, तो आपका लग रहा है हिस्ट्री ऑनर्स है। सारे सब्जेक्ट तो पते होंगे है ना, लेकिन आपका मेन जो है जिस पे आप ऑनर्स कर रहे हो, हम वो, वो पूछे थे आपसे, ठीक है। देखो ये क्या है, अगर हम लिख रहे हैं ए पे माइनस दस तो क्या होगा, ये आपका होगा वन बटा ए पे दस।
तो समझ गए? ठीक है, तो ये होता है तरीका। तो ये कुछ और नहीं, ये क्या है, ये आपका है एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स, ये निकालना है आपको। तो आप तो बोलोगे सर कहाँ दिया है, ये निकाल सकते हैं तभी जब हमको x plus one by x given हो, ये तो पता ही नहीं है। तो बोलेंगे पता नहीं, मेरे स्टेट में ऑनर्स नहीं होता है। अच्छा, ओ भाई ये तो नया चीज़ है यार, हमें नहीं पता था, सॉरी यार, हमें मतलब मैं इससे अवगत नहीं था। ठीक है, अब देखो हमें ये निकालना है, अरे हमें ये तो पता नहीं है, तो हम पता है क्या बोलेंगे कि x plus one by x ना आपको दिया है सवाल में, बस आपको अपनी जो नज़र है वो करनी है पैनी। क्या देखो क्या करना है आपको, ये लिखो एक्स स्क्वायर है माइनस क्या है रूट अंडर ग्यारह एक्स है प्लस वन है बराबर ज़ीरो है। अब क्या करो आप, रिपीट कीजिए सर शुरू से प्लीज़। देखो हम रिपीट कर रहे हैं शुरू से। देखो हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है एक्स क्यूब प्लस वन, ये कुछ और नहीं, ये लिखा हुआ है एक्स पे लिखा है माइनस तीन, एक्स पे माइनस तीन क्या होता है, ये कुछ और नहीं होता, ये लिखा हुआ है एक्स क्यूब बटे one, x cube plus one बटा एक्स क्यूब। बोलो ये समझ गए दोस्त, ये एक्स पे माइनस तीन जो लिखा हुआ है इसी पे लिखा होगा माइनस तीन, यहाँ माइनस तीन है, इसका मतलब वन बटा एक्स के क्यूब है। ये समझ रहे हो? अगर लिखा हुआ है एक्स पे लिखा हुआ है माइनस चार, तो ये क्या है, कुछ और नहीं, एक्स पे वन बटा एक्स पे चार है, वन बटा एक्स पे क्या है, चार है। जिस पे लिखा है पावर माइनस में वो कुछ और नहीं, वन ऊपर लगाओ नीचे उसका पावर सेम दे दो और वो आपका साइन हो जाएगा पॉजिटिव में। ठीक है, तो आपको ये निकालना है। हम आपको क्या बताए हैं कि अगर आपको क्यूब निकालना है एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब, कैसे निकाल सकते हो आप? आप निकाल सकते हो यदि आपको पता हो क्या x plus one by x, तभी तो ये अगर आपको मालूम है तो ये निकाल लोगे, अगर आपको ये मालूम है तो ये निकाल लोगे ना, यहाँ लगा लोगे a cube minus three a, फिर निकाल लोगे। बोलो क्लियर है दोस्त? तो हमको पहले ये देखना है ये दिया है क्या, हम बोलेंगे हाँ दिया है। कैसे दिया है, देखो सवाल में, सवाल में क्या लिखा है, सवाल में लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर माइनस रूट ग्यारह एक्स प्लस वन बराबर जीरो। ये सवाल है, ये सवाल है। अब आपसे हम सेम चीज कह रहे हैं कि दोनों साइड एक्स से डिवाइड करो, यहाँ करो एक्स लिखो, यहाँ लिखो रूट ग्यारह, यहाँ लिखो वन बटा एक्स और यहाँ लिखो जीरो बटा एक्स। क्या कर रहे हैं, इधर भी इधर भी बोथ साइड क्या कर दिए हम, एक्स से डिवाइड किए। जो काम आप करते हो बोथ साइड उससे कोई अंतर नहीं पड़ता, उससे क्या है कोई अंतर नहीं पड़ता, वो सवाल बिल्कुल सेम रहता है। बताओ अब क्या बनेगा, ये कुछ और नहीं, ये तो जीरो ही है, ये कुछ और नहीं, जीरो बाई एक्स क्या होता है, जीरो होता है, जीरो बाई एक्स क्या होता है, जीरो होता है। अगर जीरो ऊपर है तो वैल्यू जीरो, अगर जीरो नीचे आया तो वैल्यू आएगा इन्फिनिटी, है ना, उसको हम डिफाइन नहीं कर सकते।
देखो अब ध्यान दो, लिखेंगे इसको हम x प्लस वन बटा एक्स, इधर तो ज़ीरो है ना, ये रूट ग्यारह को भेजते हैं इधर, भेज दिए इधर, तो आपको मिल गया। अब मिल गया क्या, आपको मिल गया x plus one by x क्या है, रूट ग्यारह है। X plus one by x क्या है, रूट ग्यारह है। अब निकालना क्या है, निकालना हमें ये था, हमें निकालना है x cube plus one by x cube क्या होगा, होगा रूट ग्यारह का क्यूब माइनस क्या, तीन गुना रूट ग्यारह। क्या होगा, तीन गुना रूट ग्यारह। क्या होगा, तीन गुना रूट ग्यारह। बताओ आंसर क्या होगा जी, होगा यहाँ पर ग्यारह रूट ग्यारह और माइनस में तीन रूट ग्यारह, तो आएगा आपका आंसर आठ रूट। क्या आएगा, आठ रूट ग्यारह। बोलो समझ आया दोस्त, बोलो यार समझ आ गया इस बार? रिपीट भी किया आपको, समझाए हर चीज़ हम, समझ आया तो हम आगे बढ़ते हैं जल्दी जल्दी। ठीक है दोस्त, जल्दी बोलो यार, बढ़ते हैं यार। ठीक है, आगे बताना, कोई दिक्कत होगा तो बोल देना। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। आपके सामने एक और छोटा सा सवाल, प्यारा सवाल क्या है, x माइनस वन बटा एक्स क्या दिया है, root seventy seven. Pramod Singh good evening sir. हाँ जी Pramod ji good evening. Option number D, हाँ भाई सही था डी, मतलब समझ गए। देखिए प्रमोद जी आंसर बताइए, ठीक है, आप क्लास में आज लेट आए हैं है ना? यस सर ठीक है। देखो आपको दिया हुआ है x minus one by x दिया है रूट सेवेंटी सेवन, क्या दिया है, रूट सेवेंटी सेवन। और आपसे पूछ क्या रहा है, आपसे पूछ रहा है बताओ वैल्यू क्या बताओ, एक्स क्यूब। ये जो है ना बहुत साइड लिखा हुआ आपको दिख नहीं रहा, यहाँ हम कर देते हैं। आपको निकालना है एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब। आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब। तो आपके दिमाग में एक बात जानी चाहिए क्या, कि अगर आपको निकालना है एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब तो तभी आप निकाल सकते हो जब आपको पता क्या हो, आपको पता हो x plus one by x की वैल्यू। क्या पता हो, x plus one by x की वैल्यू। तो पहला हमारा टास्क क्या बनता है, हाँ जी आंसर डी है। हमारा फर्स्ट टास्क क्या बनता है कि पहले हम निकाल लें x plus one by x, तब चीज़ें क्या होगी हमारे लिए आसान हो जाएगी, तब चीज़ें क्या होगी हमारे लिए आसान हो जाएंगी। तो पहले x plus one by x निकालो। वो कैसे निकालो, देखो आपका सेम पावर है ना, x माइनस एक्स से हम जा रहे हैं x plus one by x पे, तो क्या करते हैं हम, हम करते हैं इसका स्क्वायर, रूट सेवेंटी सेवन का स्क्वायर कर देंगे और क्या करेंगे प्लस फोर, क्योंकि अगर आपको सेम पावर मूव करना है माइनस से प्लस में तो स्क्वायर करो प्लस चार करो और लगा दो अंडर रूट। क्या लगा दो, लगा दो अंडर रूट। हम लगा दिए अंडर रूट, बताओ क्या आएगा, ये आएगा आपका सतहत्तर और चार कितना आया, इक्यासी, इक्यासी मतलब क्या नौ।
इक्यासी मतलब क्या नौ, मतलब हमारे पास x plus one by x कितना आ गया, आ गया नौ, ये आ गया नौ। हमें निकालना है, हमें निकालना है एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब। बताओ क्या होगा, होगा आपका नौ का क्यूब माइनस क्या, तीन गुना नौ, a cube minus three a, a cube minus three a क्या आएगा, ये आएगा सात सौ उनतीस माइनस कितना सत्ताईस, कितना आंसर सात सौ दो, आंसर कितना सात सौ दो, कहीं है आंसर, आंसर ऊपर में है, ये नेगेटिव नहीं है जी, ठीक है, नेगेटिव नहीं है, पॉजिटिव है, ऑप्शन नंबर ए। बोलो दोस्त समझ आ गया? प्रमोद जी समझ आया आपको? सचिन भाई आपको समझ में आ गया? आगे बढ़ जाए दोस्त। तो बस आपको याद होना चाहिए कि हम रास्ता कैसे चूज करें, हम वहाँ से कूदे यहाँ पर, वहीं से जाएंगे। ओके चलो बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। अगर समझ आया तो ये एक छोटा सवाल करो, ये आधा ईयर करते हैं ना, इधर आ जाओ, आपको ये निकालना है, इस बार ये निकालो। ओके यस, ये बताओ निकाल के, इस बार क्या है, देखो ध्यान से, रूट एक्स माइनस वन बटा रूट एक्स है। तो सर रूट वाला तो आप बताए नहीं यार, रूट में कैसे करें हम, रूट में तो तकलीफ हो जाएगी, रूट कैसे करें। तो एक बात आप बताओ कि अगर हम रूट एक्स से x plus one by x पे जाएंगे, अगर हम root x minus one by x से यहाँ जाएं तो क्या कुछ अलग हम कर रहे हैं, ये आप देखना, क्या हम कुछ अलग कर रहे हैं। हमें जाना है कहाँ पर, हमें जाना है x plus one by x पे, तो हम इसको निकाल लेंगे। क्या करेंगे, तब हम x इसको निकाल लेंगे। अगर हम x plus one by x निकाल लिए तो इसको निकाल लेंगे, तो इसको हम निकाल लेंगे। तो हमारा पहला टास्क बनता है कि हम x plus one by x पे जाएं। वो कैसे जाएंगे हम, तो देखो x plus one by x पे जाने का उपाय, इसका इस क्या होगा, इसका आप क्या कर दो, स्क्वायर कर दो। क्या कर दो, स्क्वायर कर दो, इसका इसका स्क्वायर कर दो और क्या करो, प्लस में दो करो, कितना आएगा नौ, कितना आएगा नौ। बोलो समझ नहीं आया होगा कि सर ये रूट वाले से यहाँ आ गए, आप लगा दिए फॉर्मूला वही। हम क्या लगाए, हम लगाए ए स्क्वायर प्लस दो, क्योंकि हम माइनस से जा रहे हैं स्क्वायर वाले पावर में। तो आप ये देखो ध्यान से, जैसे हम x minus one by x से जाते हैं x square plus one by x square में, अगर ये a होता है तो ये होता है ए स्क्वायर प्लस दो, होता है जी, होता है कि नहीं होता है, होता है। अब देखो यहाँ पर क्या है, रूट एक्स, तो रूट एक्स का स्क्वायर करने पर हम x तक पहुंचेंगे ना, तो सेम चीज है, जैसे आप यहाँ से यहाँ पहुंच रहे हो बिल्कुल सेम आप यहाँ से यहाँ पहुंचोगे। इसका होल स्क्वायर कर दो आप, बेसिक में होल स्क्वायर करोगे तो आपको ये वैल्यू मिल जाएगा। दिखाएं करके देखना है जी, देखो।
दिखा देते हैं आपको। ऐसे लिखा हुआ है रूट एक्स माइनस वन बटा रूट एक्स क्या है, रूट सेवन है, ये दिया हुआ है। शर्मा जी आंसर निकाल दिया आप, वाह भाई। लेकिन एक बार हम आपको समझा दे रहे हैं क्योंकि हम बोल दिए हैं, हम देखो समझा रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं, इसका कर रहे हैं होल स्क्वायर, हम कर रहे हैं होल स्क्वायर। तो बताओ क्या होगा, हो जाएगा x यानी इसका स्क्वायर प्लस होगा वन बटा x, a square plus b square, और माइनस में क्या होगा two into root x into one बटा रूट एक्स इक्वल टू क्या आएगा, सात आएगा। इक्वल टू क्या आएगा, हाँ जी करेक्ट आंसर है, एकदम करेक्ट आंसर है। और क्या आएगा, और आपका ये दोनों कटेगा तो क्या होगा, सात और दो नौ आएगा। देखो x plus one by x क्या आया, नौ आया, ठीक है। तो रूट वाला कुछ अलग नहीं है, रूट वाला क्या है, उससे एक स्क्वायर पीछे है, आगे बढ़ोगे तो प्लस वन बाई एक्स वाला में आ जाएगा, ठीक है, सेम चीज़ है। मतलब इसका आंसर आप समझ गए। आगे बढ़ते हैं। एक हमारे जो संजय जी थे वो आजकल आ नहीं रहे, उनका आंसर बड़ा जल्दी आता था, है ना। हमारे सचिन भाई बड़ा अच्छा कर रहे हैं, आंसर दे रहे हैं। चलो ये सवाल का आंसर बताओ। अभी आपने ऐसा ही एक सिमिलर सवाल किया है, ध्यान दो, आपको निकालना है x cube plus one by x cube. बताओ कैसे निकालोगे अगर हमारे पास x plus one by x होगा, हमारे पास क्या होगा, x plus one by x होगा। तो आप बोलोगे सर दिया है क्वेश्चन में क्या, तो हम बोलेंगे हाँ दिया है। इसको ध्यान से देखो, x square minus three root two x plus one equal to zero. इसको ध्यान से देखो, देखने से क्या मिलेगा हमें, इसमें भाग दो एक्स से तो एक्स आया, एक्स स्क्वायर में भाग दो एक्स से, minus three root two x में भाग दो एक्स से, प्लस वन बटा एक्स में भाग दो एक्स से और जीरो। आप पूरे में भाग दो एक्स से या भाग दो सब में इंडिविजुअली, बात वही है। तो देखो क्या बनेगा, यहाँ भी भाग दो एक्स से, ये एक्स से एक्स कटेगा एगो, और इसमें एक्स से एक्स कटेगा, यहाँ आएगा क्या आएगा एक्स और प्लस लिखेंगे वन बाई एक्स, और देखो यहाँ पर माइनस थ्री रूट टू है, भेजो उधर, यहाँ आएगा क्या, यहाँ जीरो आएगा, तो आएगा आपका three root two. B, B आया पैंतालीस, सही में जी, देखते हैं क्या आ जाएगा, थ्री रूट टू आएगा, थ्री रूट टू। अब देखो जी क्या होगा, हमें पहुंचना है एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब पे, तो क्या होगा ए क्यूब थ्री रूट टू का क्यूब और माइनस क्या होगा थ्री इंटू थ्री रूट टू, ये आपका तीन तिया नौ सत्ताईस दूना चौवन, तो आया चौवन रूट दो और माइनस क्या होगा तीन तिया नौ रूट दो, नौ रूट दो, तो हाँ जी आया पैंतालीस रूट दो। बढ़िया भाई सचिन भाई, बहुत बढ़िया, इसका भी, इसका बी, हाँ जी बी सही है। मतलब भाई आप समझ गए, हम आपको समझाने में सक्सेसफुल हुए, है ना। आप तो फ्रेशर लग रहे हो हमें क्योंकि आप थर्ड ईयर में हो, बढ़िया बात है। सत्रह नंबर सवाल, चलो इसका आंसर बताओ फटाफट।
एक प्यारा सवाल आपको दिए हैं। इस बार शुरुआत कर रहे हैं यहाँ से, जैसे आगे बढ़ते जा रहे थे वैसे आगे बढ़ते जाओ, ठीक है। देखो देखो हम इसमें कैसे बढ़ेंगे, हमें ये निकालना है ना, तो इसको हम डायरेक्ट निकाल सकते नहीं है। हम कैसे निकालेंगे, पहले आप ये निकालो, पहले आप x plus one by x निकालो, कुछ आपका वैल्यू आएगा, फिर आप x square plus one by x square निकालो, अरे ठीक है, फिर आप x square plus one by x square निकालो, फिर निकालो आप x पे फोर प्लस, ये बोर्ड हमारा साथ ना दे रहा है, x पे फोर प्लस वन बटा एक्स पे फोर, ठीक है, ऐसे आप निकाल सकते हो। जल्दी से निकालो, बताओ ये क्या होगा। इसमें क्या है ना, सीढ़ियां हैं, आपको सीढ़ियां चढ़ के ही आगे बढ़ना होगा, तभी आप इन सब का आंसर जल्दी जल्दी कर सकते हो, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे, यहाँ से पहुंचना है यहाँ, तो क्या होगा, ए स्क्वायर प्लस दो होता है ना। अरे वाह भाई शर्मा जी वाह, क्या आएगा जी, मतलब आप इतना फास्ट कर पा रहे हो यार, ये तुमको मतलब मज़ा आ गया यार कसम से। तीन और आपका दो हो जाएगा पाँच, तो पचे पच्चीस, यहाँ पर आएगा आपका तेईस, यहाँ तेईस तो यहाँ पाँच सत्ताईस। वाह भाई वाह, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। ये क्या है, ये आपका आया इसका स्क्वायर रूट थ्री का स्क्वायर और प्लस दो, ये आया आपका पाँच का स्क्वायर माइनस दो, और ये आपका आया तेईस का स्क्वायर माइनस दो। सब आपकी कृपा है सर मुझे मैथ से। अरे भाई इतना ऊपर झाड़ पे ना चढ़ाओ भैया, हमने कहाँ पढ़ाया, हमने आपको एक दो क्लास दी है, आपके अंदर है सर, है ना, आप समझ जा रहे हो। अरे एकदम हो जाएगा, काहे नहीं होगा। अगर आप ये सब सवाल कर ले रहे हो ना भाई, एकदम पॉसिबिलिटी है, हाई चांसेस है। अरे हम कर लिया यार, आप भी कर लोगे, है ना। तीन साल बता रहे हैं, अभी हम लगातार तीन साल से रेलवे ग्रुप डी में खट रहे थे भैया, काम कर रहे हम नहीं बोल रहे, हम बोल रहे खट रहे थे, है ना। बहुत तकलीफें झेले हैं सर हम भी, है ना। चलो आगे बढ़े। अब आपके सामने एक और सवाल, एक और सवाल क्या है, आपको निकालना है कि आधा इधर कर देते हैं ना, इनको हम अब से बोलेंगे ये आधा मत रखो इधर, दिखता नहीं है किसी को यार। एक्स पे छः निकालना है प्लस वन बटा एक्स पे छः, ये निकालना है, ठीक है, ये निकालना है। बताओ कैसे निकालेंगे, आपको हम लिख दे रहे हैं स्टेप, आपको फॉलो करना है स्टेप। पहले आप निकालो x plus one by x, फिर आप निकालो क्या, आप निकाल लो x cube plus one by x cube, ये निकाल लो। फिर आप निकाल लो एक्स पे छः प्लस वन बाई एक्स पे छः। या एक तरीका और है, आप ये निकालने के बाद, आप ये निकालने के बाद आप ये निकाल लो एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर।
ठीक है, आप निकालो x square plus one बटे एक्स स्क्वायर। सर कल या परसों मुखर्जी नगर में मुलाकात कर लीजिएगा। अच्छा भाई, हाँ भाई हम तो कल जा रहे हैं घर यार, ठीक है, हम झारखंड से हैं तो मुझे कुछ काम से मैं घर जाना पड़ रहा है। आपकी क्लास पाँच दिन के लिए बंद रहेगी, फिर मैं आऊँगा, फिर क्लास को कंटिन्यू करूँगा, ठीक है, तो बाद में मुलाकात होगी, है ना। आप आराम से बस पढ़ाई करो बढ़िया से मन लगा के यार, ठीक है। चलो ये है, है ना, आफ्टर दिवाली, हाँ जी पक्का मिलेंगे। फिर यहाँ से हम पहुँच सकते हैं यहाँ, ठीक है। आपके पास दो रास्ते हैं, यहाँ से पहुँचो या यहाँ से पहुँचो। चलो निकालो फटाफट। हम क्या करते हैं आपसे ये निकलवाते हैं जल्दी जल्दी। अरे आजा मिट जा भाई, हाँ ठीक है। देखो हमें निकालना है x plus one by x क्या होगा जी, रूट छः का करो स्क्वायर, कितना आया छः, छः में घटाओ दो तो कितना आया चार, चार आया। अब बताओ चार आया, हम निकाल रहे हैं x cube plus one by x cube, हम निकाल रहे हैं x cube plus one by x cube, बताओ क्या होगा, ये आपका हो जाएगा चार का क्यूब और माइनस क्या होगा चार, यानी माइनस कितना होगा तीन गुना चार, तो आएगा बावन। क्या आएगा बावन, आएगा बावन। अब क्या करेंगे हम, अब देखो हमें क्यूब से पहुंचना है यहाँ, हम कैसे पहुंचेंगे, हम करेंगे स्क्वायर और करेंगे माइनस दो, क्योंकि यहाँ तीन का स्क्वायर करने से क्या आएगा, एक्स क्यूब का स्क्वायर करने से एक्स पे छः आएगा, तीन का क्यूब तो नौ हो जाता है, तीन का क्यूब स्क्वायर क्या हो जाता है नौ हो जाता है, ठीक है। देखो क्या आएगा, बावन का स्क्वायर करो और माइनस करो दो, तो बताओ क्या आएगा, बावन का स्क्वायर कितना होता है, बावन का स्क्वायर आपका हो जाता है, याद है भैया बावन का स्क्वायर निकाल पाओगे भैया? ऑप्शन बोल दिया ए ना, हमें तो ना लग रहा कुछ गलती किए हम ना, गलती ना किए, तुम्हारा आंसर पक्का नहीं है। ये तीनों में से आएगा, इसका देखो चार है, चार में दो जाएगा दो, लास्ट में दो आना चाहिए, यूनिट डिजिट क्या है दो आना चाहिए। देखो बावन का स्क्वायर क्या होगा, दो का स्क्वायर आपका आया चार, बावन है बावन और आपका दो चौवन आएगा, चौवन में आएगा तो सत्ताईस सौ चार, बावन का स्क्वायर कितना सत्ताईस सौ चार और माइनस में क्या दो, तो आएगा सत्ताईस सौ दो, सत्ताईस सौ दो आपका आंसर ये। हम क्या किए, पहले निकाले x plus one by x, फिर आए x cube plus one by x cube पे, फिर आ गए हम एक्स पे छः प्लस वन बाई एक्स पे छः पे। अब हम क्या कर सकते थे, अगर हम यहाँ से निकाल लेते ये, हम निकाल लेते x square plus one by x square, बताओ क्या आएगा, ये आएगा आपका चार का स्क्वायर माइनस दो, कितना आएगा, आएगा चौदह। डिजिटल सम से कर सकते हैं। अच्छा भैया ये सब चीज़ भी आप जानते हो, वाह भैया। देखो यार डिजिटल सम वगैरह जो है ना, वो पता है कब यूज़ करना चाहिए, हम जो बता रहे हैं 2019 का सीजीएल में।
हम भी बहुत ये सब चीज़ भाई देखे थे कि हाँ ये लगाओ वो लगाओ, बट एग्ज़ाम में क्या होता है ना कि अगर आप सब क्वेश्चन में अगर आप चेक करते रहोगे तो समस्या क्या आती है इन सब सवालों में सॉल्व करने से उससे कि आप पहले तो श्योर होते नहीं हो, ठीक है। अगर आप चेक करने में चार ऑप्शन जा रहे हो तो भैया आपका टाइम वेस्ट हो रहा है। पहले आपको ना एक्चुअल क्वेश्चन पता होना चाहिए, उसका कंसेप्ट पता होना चाहिए। अगर उससे करते हो थोड़ा आपका टाइम लगता है, लेकिन आप सही आंसर तक पहुंचते हो बिल्कुल कॉन्फिडेंस से, ठीक है। अभी वो सब मत करो जब कुछ नहीं आता है, ठीक है, आपको कॉन्सेप्ट पता नहीं है, सब आपने सवाल कर लिए हैं, एक सवाल बच रहा है, हम सब देख लिए, अब एक सवाल में आप अपना दिमाग लड़ाओ, उसमें डिजिटल सम करो, जो करना है करो, वो सब बाद का चीज़ है, है ना, वो अभी आपको सोचना नहीं है, अभी आपको प्रॉपर सीखना है। ये आपका लर्निंग पीरियड है, अभी आप थर्ड ईयर में हो, आप सीख लो बढ़िया से, एक बार सीख लोगे बढ़िया से, फिर आप ना उड़ाओगे सवाल खुद ब खुद, है ना। जीतता वही है जिसको आता है रास्ता, है ना। चलो अब यहाँ से हम पहुँच सकते हैं यहाँ, कैसे पहुँचेंगे, एक्स पे आपका छः, एक्स पे क्या है, एक्स पे छः पहुँचेंगे, प्लस वन बटा एक्स पे छः। हम अगर इसका क्यूब कर दें, एक्स पे छः, एक्स पे स्क्वायर वाले का अगर हम क्यूब कर दें तो क्या आएगा, एक्स पे छः आएगा। तो क्या बोल सकते हैं इसको हम, इसको बोल सकते हैं चौदह का क्यूब और माइनस बोल सकते हैं इसको तीन गुना चौदह। दो रास्ते आने का है, एक रास्ता है क्यूब करके फिर इसका स्क्वायर, एक बार कर सकते हैं स्क्वायर करके फिर क्यूब, तो क्या आ जाएगा, आ जाएगा आपका सत्ताईस सौ चौवालीस माइनस आएगा बयालीस इक्वल टू सत्ताईस सौ दो, ठीक है, इक्वल टू क्या आएगा सत्ताईस सौ दो। बोलो समझ आया आपको? दो रास्ता हम दिखा दिए, पहले क्यूब करो फिर उसका स्क्वायर कर दो, या पहले स्क्वायर कर दो फिर क्यूब कर दो, आपका आंसर दोनों टाइप से आ जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नंबर उन्नीस आपके सामने, x minus one by x equal to है वन, आपसे पूछा है एक्स एट प्लस वन बटा एक्स पे एट, ये करना है। देखो स्टेप लिख दे रहे हैं फटाफट, आप ये करते जाओ आपका आंसर आते रहेगा। पहले आप निकाल लो एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर, जल्दी इसका आंसर बताओ। फिर आपको निकालना होगा एक्स पे फोर प्लस वन बटा एक्स पे फोर, ये निकाल लोगे, फिर निकालना होगा आपको एक्स पे एट प्लस वन बटा एक्स पे एट। ये है प्रोसेस, है ना। जल्दी इसका आंसर तो बताओ क्या इसका आंसर होगा। इसका आंसर होगा वन का स्क्वायर और प्लस दो तो आएगा तीन, ये आएगा तीन का स्क्वायर माइनस दो तो आएगा सात, सात का स्क्वायर माइनस दो क्या आएगा, आएगा फोर्टी सेवन। बोलो समझ रहे हो दोस्त कि नहीं समझ रहे हो? ये आएगा तीन का स्क्वायर माइनस दो, ये आएगा आपका सात का सात, सात का स्क्वायर माइनस दो। बोलो दोस्त समझ रहे हो दोस्त? ठीक है जी, क्लियर है?
आगे बढ़ो दोस्त, चलो बढ़ रहे हैं, ठीक है जी। आंसर दो यार फटाफट। अब देखो, अब आपको ये निकालना है, बताओ सिंपल चीज़ है कि नहीं चीज़ है। देखो आपको दिया है क्या, आपको दिया है x plus one by x दिया है सत्रह बटे चार। आपसे पूछा है बताओ x माइनस वन बटा एक्स। सिखाए हैं जी सर, आप व्हाट्सएप नंबर शेयर नहीं करते। प्रभु दया, पढ़ो यार अभी आराम से, है ना। वो सर नंबर लेके क्या करोगे जी। देखो ऐसा कुछ नहीं है कि हम आपको बता दें आप कर जाओगे, ऐसा कुछ नहीं ज़रूरी है। जब तक आप नहीं पढ़ोगे तो भैया कोई उपाय नहीं है, तब तक कोई उपाय नहीं है। आंसर बताओ इसका जल्दी से, ये सब बात हमसे मत करो भाई, व्हाट्सएप नंबर लोगे यार, ये शोभा देती है आपको तब जो आप महिला मित्र से मांगो वो बढ़िया रहेगा, है ना। इधर देखो आप, आपको निकालना है x minus one by x. कैसे निकालोगे जी, आपको बताए हैं, अगर आपको सेम पावर में जाना है, साइन चेंज कर रहे हो, प्लस जा रहे हो माइनस में, तो क्या करना है, पहले लगाओ अंडर रूट, इसका स्क्वायर लिखो, बताओ स्क्वायर क्या होगा, सत्रह बटा चार का स्क्वायर और माइनस लिखेंगे चार। यही सिखाया आपको, यही सिखाया है ना। क्या आएगा, आएगा दो सौ नवासी और बटा आएगा सोलह माइनस चार, तो क्या आ जाएगा, यहाँ आएगा आपका दो सौ नवासी और माइनस में आएगा चौंसठ और बटा आएगा सोलह, क्या आएगा, ये आएगा। महिला मित्र से कुछ <laughs> तो पता है आपको सब, सब तो पता ही है। बताओ क्या आ जाएगा, आ जाएगा आपका रूट अंडर दो सौ पच्चीस बटा सोलह, क्या आएगा दो सौ पच्चीस बटा सोलह, बताओ क्या होगा, ये आपका हो जाएगा पंद्रह बटा चार। बोलो समझ में आया क्या, समझ में आ गया दोस्त? अरे आंसर दो यार भाई, आंसर हमें आपका ज़्यादा अच्छा लगता है, ठीक है। आंसर देते हो खुशी होती है कि यार हम इसको समझा रहे हैं और ये सॉल्व कर पा रहा है, बहुत बढ़िया लगता है भाई, ठीक है। हम आपके दोस्त भाई जैसे हैं, है ना, जल्दी जल्दी आंसर दिया करो। नंबर इक्कीस आपके सामने हम फेंक रहे हैं जल्दी से, हंड्रेड हंड्रेड परसेंट अंडरस्टूड, बहुत बढ़िया भाई। चलो ये है, हमें यहाँ पहुँचना है, ये है हमें यहाँ पहुँचना है। बताओ कैसे पहुँचेंगे, पहले हम निकालेंगे x plus one by x, फिर निकालेंगे हम x cube plus one by x cube. रास्ता वही है दोस्त, है ना, रास्ता वही है। बताओ क्या होगा, तीन तिया नौ में दो गया सात, तीन स्क्वायर माइनस दो आया सात। अब यहाँ पहुंचना है तो क्या आएगा, सात का क्यूब माइनस क्या होगा, तीन गुना सात, बताओ कितना होगा, दो सौ तीन सौ तैंतालीस माइनस आएगा इक्कीस, तो बताओ कितना आएगा, तीन सौ बाईस। बोलो समझ आया दोस्त, समझ आ गया ना, आंसर भी दो जल्दी जल्दी, है ना। आगे बढ़ते हैं, नंबर बाईस, नंबर बाईस ये आपके लिए, फटाफट करो, यहाँ से यहाँ पहुँचना है। पहले हम लिखेंगे एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर, हमारी ट्रेन चलेगी बुलेट ट्रेन जैसी। देखो ये कितना होगा, ये आपका होगा चार का स्क्वायर माइनस दो, तो आएगा चौदह। अब हम बढ़ रहे हैं आगे, एक्स पे फोर प्लस वन बटा एक्स पे फोर, क्या होगा, चौदह का स्क्वायर माइनस दो, तो क्या होगा दो सौ, यानी कितना होगा सर, अभी हम एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम में है सर, फाइनेंशियल प्रॉब्लम में है, जॉब दिलवा दीजिए सर मुखर्जी नगर में पार्ट टाइम में। पार्ट टाइम भाई क्या काम कर लोगे यार, साथ में हम जॉब दिलवाएं यार, अभी हमारी ऐसी कोई पहुंच तो नहीं है, ऐसे हम देखते हैं, बात करते हैं, है ना, कुछ होगा तो बताएंगे आपको। क्या काम कर सकते हो आप, कुछ जानते हो सर, कुछ टेक्निकल जानते हो तो बता दो, होगा तो हम बात करा देंगे आपका, ठीक है। चलो ये आपके सामने हो गया ये वाला चीज़। आंसर क्या आ गया, आंसर आ गया one nine four, option number D आपका आ गया वन नाइन फोर। बनाते रहेंगे सही में जी। <laughs> अच्छा अच्छा देखते हैं, हम बात करते हैं बेसिक। अच्छा अच्छा ठीक है, हम देखते हैं, बात करते हैं, हो सकता है तो बताएंगे, जो हमारे हाथ में होगा हम बताएंगे। ऐसे कल तो हम घर जा रहे हैं, इसके बाद फिर घर से आएंगे तो फिर बात होगा आपसे, ठीक है। चलो आगे आंसर दो भाई अब, ठीक है, हम देखते हैं आपके लिए। भाई यार अभी हम भी उस पोजीशन में ही हैं, तीस दिन का खाना पीना बचा है, ये तो नंबर मांगा था आपसे। कहाँ घर है भाई आपका? अच्छा बात करते हैं, ठीक है, आपको क्लास के एंड में आपसे हम बात करते हैं। नहीं, कोचिंग में पूछ लीजिएगा कि या किसी और में। अच्छा हम पूछते हैं आपसे, बात भी करेंगे इसके बारे में, ठीक है। अभी परमानंद में रह रहे हैं या परमानंद में रह रहे हैं? अच्छा ठीक ठीक है जी, पहले चलो इसको सॉल्व करो फटाफट, है ना, इसको सॉल्व करो, फिर आपका हम वो भी कुछ देखते हैं जो हमारे बस में होगा, हम उसके लिए कुछ ना कुछ करेंगे, ठीक है, हम कुछ ना कुछ आपके लिए उपाय करते हैं। चलो अब देखते हैं हम, तो इसको कैसे निकालेंगे, हम निकालेंगे एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर इक्वल टू क्या आएगा, जो आएगा उसके बाद बढ़ेंगे हम एक्स पे फोर पे प्लस वन बटा एक्स पे फोर, यहाँ बढ़ेंगे हम, ठीक है। यहाँ ये कैसे आएगा, ये आएगा आपका आठ का स्क्वायर प्लस दो, कितना आ जाएगा, कितना आएगा, आएगा आपका छियासठ, कितना आएगा, आएगा छियासठ। आप, आप भैया आंसर दो, है ना, हमें आंसर पसंद है, जल्दी जल्दी आपका उसका हम कुछ ना कुछ उपाय सोचते हैं, ठीक है। ये आएगा कितना, छियासठ का स्क्वायर माइनस दो। बोलो समझ में आ रहा है दोस्त या कुछ अलग लिख रहे हैं हम, है ना, समझ आ रहा है दोस्त? कितना होगा, देखो इसका जो भी होगा वैल्यू वो आपका लास्ट में चार देगा, इसका वाला यहाँ पर दो, मतलब जो आंसर आएगा सॉरी ये जो वैल्यू होगा ये लास्ट में छः छः का स्क्वायर कितना होता है? छत्तीस होता है, ठीक है? और यहाँ लास्ट में दो तो कितना आ जाएगा? लास्ट में आना चाहिए चार, लास्ट में आना चाहिए चार, कहाँ पर है? ये आंसर है, ये आंसर है, समझ आ रहा है, हाँ जी ठीक है, ठीक है, अभी आंसर दो भाई तब बुझाएगा ना, समझ आ रहा है। नंबर चौबीस, सारे आसान हल्के फुल्के सवाल है, ये मैं बता रहा, बताओ x square plus one by x square क्या होगा। हम हल्के फुल्के सवाल नहीं है आपके लिए, ताकि आपको तकलीफ उतना ना हो और आप धीरे धीरे प्रोसेस कर पाओ। क्या होगा? तेरह का स्क्वायर और प्लस दो कितना हो जाएगा जी? एक सौ इकहत्तर। सारे हल्के सवाल है, आप जल्दी आंसर दो, हम तो बना के आगे भग जा रहे हैं, है ना। चलो आगे, ये सवाल का आंसर आप देंगे, ठीक है सचिन भाई, इस सवाल का आंसर आप देंगे, इस सवाल का आंसर आप देंगे, है ना। चलो इसका आंसर आप देना, क्या है? X x square plus three x plus one equal to zero है, आपको निकालना है एक्स पे छः प्लस वन बटा एक्स पे छः, आपको निकालना है फटाफट। बताओ कैसे निकालोगे इसको आप, जल्दी से कैसे आप निकाल सकते हो ये बताओ। देखो तो पहले इस पे आप अपना दौड़ाओ नज़र, तो क्या करो आप इसमें x से करो डिवाइड, तो यहाँ पर आएगा x, यहाँ पर आएगा तीन, यहाँ पर आएगा वन बटा एक्स, और इधर जीरो में भाग दो x से तो क्या आएगा? जीरो ही आएगा। हम क्या कर रहे हैं, इधर इधर भाग दे रहे हैं x x से, तो क्या आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा, मतलब x प्लस वन बटा एक्स कितना आया, आ गया माइनस में तीन। बोलो कोई तकलीफ नहीं है। अब रास्ते दो हैं, या तो पहले क्यूब करो फिर स्क्वायर करो, या फिर स्क्वायर करो फिर क्यूब करो, दोनों बात चलेगा। तो पहले हम निकाल लेते हैं x पे क्यूब प्लस वन बटा एक्स पे क्यूब, बताओ क्या आएगा, तीन का क्यूब और आपका माइनस तीन गुना तीन, बताओ कितना आएगा, आ जाएगा आपका अट्ठारह। कितना आएगा, अट्ठारह आ जाएगा अट्ठारह। हमें निकालना है x पे छः प्लस निकालना है वन बटा एक्स पे छः, बताओ कितना आएगा, ये आएगा अट्ठारह का स्क्वायर माइनस दो, कितना आ जाएगा तीन सौ चौबीस और तीन सौ बाईस हो गया। बोलो दोस्त हो गया? अरे आप स्लो क्यों हो गए, आंसर तो आओ भाई कम से कम, आंसर के लिए आपको जल्दी जल्दी करना पड़ेगा, ठीक है। जब भी लो ना कॉपी लेके बैठो सामने, फ़ोन इधर रखो और फटाफट आंसर करो। आंसर देने में आपको देर नहीं करना है, सिर्फ यस से काम चलेगा। आंसर आंसर जल्दी जल्दी आंसर दो। नंबर छब्बीस आपके सामने, ये जल्दी करो, यहाँ हम हेल्प ना कर रहे हैं, जल्दी आंसर दो फटाफट, हमसे पहले आंसर दो। पहले निकालेंगे हम x plus one by x, फिर निकालेंगे हम एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब। यहाँ से यहाँ बताओ कैसे पहुँचेंगे, स्क्वायर करने से। तो इसका करो स्क्वायर, रूट सेवन का स्क्वायर और क्या होगा माइनस में दो, तो कितना आएगा पाँच, कितना आएगा पाँच। अब क्या करो, पाँच का क्यूब और माइनस तीन गुना पाँच, बताओ कितना।
एक सौ दस। आंसर कितना? एक सौ दस। ठीक है दोस्त, अगर हम आंसर दे दे आपका आंसर आएगा तो फिर भी आंसर लिख दो, है ना। चलो बढ़िया बढ़िया। सत्ताईस नंबर आपके सामने हम फेंक रहे हैं, देखो ये सवाल कितना सुंदर छोटा सवाल है, इसका आंसर फटाक से दो दोस्त, जल्दी दो। वही सेम है, यहाँ पर x ना बोल के इस बार a बोला है तो कुछ अलग दिया है, कुछ भी अलग कुछ भी नया नहीं दिया है। इस सवाल को आप जल्दी कर सकते हो, ठीक है। जल्दी कैसे करोगे वो देखो, क्या लिखा हुआ है जी, तो लिखा है तो पहले निकालेंगे हम a square plus one by x square. जल्दी आंसर निकालो इसका फटाफट। ए पे फोर प्लस वन बटा ए पे फोर, ठीक है। बी भाई बहुत बढ़िया, अच्छा लगा हमें ये, अच्छा लगा, बढ़िया बात है। ये क्या होगा, तीन का स्क्वायर माइनस दो, ये आपका होगा सात का स्क्वायर माइनस दो, फोर्टी सेवन। बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो आगे ये बताओ, अब आ गया पाँच, पाँच वाला, ये आपको हम समझाए और बताए नहीं हैं। हम आपको क्या है, स्क्वायर वाला, क्यूब वाला, चार छः आठ सब बता दिए। अब जो बारी आती वो बारी आती है हाई पावर, कुछ जो आपका हाई पावर है है ना, वो निकालने वाला। हाई पावर में कौन सा, जो आपका बेसिकली ऑड वाला आता है। सीखो कैसे, जैसे आपको दिया है x plus one by x equal to दिया है, मान लो दे दिया तीन, क्या दे दिया, तीन दे दिया। आपसे पूछेगा बताओ भैया x पे पाँच प्लस एक्स, एक्स पे वन बटा एक्स पे पाँच निकालो। देखो यहाँ तक हम कैसे पहुंचेंगे, जैसे वहां पर क्या था, अगर हमें पहुंचना है स्क्वायर तक तो स्क्वायर करो पहुंच जाएंगे, क्यूब में जाना है क्यूब करो पहुंच जाएंगे, क्यूब में है हमें जाना है छः पावर पे तो क्यूब का स्क्वायर कर दो हम छः पे पहुंच जाएंगे। वहां पर क्या है, एक आपका स्ट्रेट रास्ता है कहीं से कहीं पहुंचने का, स्क्वायर करो क्यूब करो आप वहां से वहां पहुंच जाओगे। बताओ हमें पाँच पे जाना है, हम क्या करें कैसे पहुंचे, हमें जाना है पाँच पे, हम बताओ कैसे करें कैसे पहुंचे। तो देखो सीखो पाँच पे हम कैसे जाएंगे, तो ध्यान रखो पाँच क्या है, दो और तीन से मिलके बनेगा। पाँच क्या बनेगा, दो और तीन से बनेगा मिलके, दो और तीन से मिलके बनेगा पाँच। दो तीन का मतलब क्या है कि पहले आप निकाल लो एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर। पहले क्या निकाल लो आप, पहले निकाल लो एक्स स्क्वायर बटे वन प्लस, बताओ क्या होगा, ये आएगा तीन तिया नौ माइनस दो, कितना आएगा सात, कितना आ जाएगा सात आ जाएगा। फिर आप निकाल लो एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब, ये कितना आएगा, आपका आ जाएगा तीन का क्यूब माइनस तीन गुना तीन, कितना आ जाएगा, आ जाएगा अट्ठारह। अगर आपके पास ये दो वैल्यू हैं तो इनको यूज करके आप यहां तक पहुंचोगे। कैसे पहुंचेंगे वो देखो। अगर हम, अगर हम क्या करते हैं, अगर हम देखो इसको हम ऐसे लिखते हैं।
ये तो सात आया, आप देख रहे हो, ये आपका अठारह आया, आप देख रहे हो, ये निकालना आपको आता भी है। हम क्या करते हैं, हमें पहुंचना है पाँच तक, तो हम करेंगे इन दोनों को आपस में कर देंगे गुना। क्या करेंगे, इन दोनों को आपस में कर देंगे गुना। इन दोनों को, जो आपका स्क्वायर वाला पावर है, जो आपका क्यूब वाला पावर है, इन दोनों को हम कर देंगे आपस में गुना। क्या कर देंगे हम, आपस में कर देंगे गुना। बताओ क्या होगा। देखो अगर हम लिखे एक्स स्क्वायर का, तो हम जो लिखना चाह रहे हैं वो एक्चुअल में क्या है, वो आपका है एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर इंटू में क्या आएगा, एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब, और इधर क्या है, इधर आपका है सात गुना अठारह। बोलो इससे कोई तकलीफ है? हम क्या कर रहे हैं, ये कर रहे हैं पच्चीस। <laughs> ना भाई ध्यान दो, ध्यान दो कैसे आएगा वो ध्यान दो, बहुत सिंपल चीज़ है, लेकिन नहीं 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 वो तरीका गलत है। एक बार आप समझ जाओ फिर इसको आसानी से करोगे। ये आपका टिपिकल है, जो आपका ऑड नंबर है ना, पाँच सात नौ, वो थोड़ा सा ऑड हो जाता है, तो उसमें हम क्या करते हैं, उसमें हम दो टर्म को गुना करके निकालते हैं। देखो कैसे आएगा, देखो ध्यान से, ऐड नहीं करना था, आप पच्चीस बोल दिए। देखो ध्यान से देखो, यहाँ पर हम पहले करते हैं गुना इसको, एक्स स्क्वायर को अगर हम गुना करते हैं एक्स क्यूब से, अगर हम एक्स स्क्वायर को गुना करते हैं एक्स क्यूब से तो क्या आएगा, आएगा आपका एक्स पे पाँच, ठीक है। फिर करते हैं इसको गुना करते हैं इससे, तो क्या आएगा, आएगा वन बटा एक्स। बोलो सही जा रहे हैं, सही जा रहे हैं ना। आगे देखो, फिर करते हैं गुना इसको इससे, तो क्या आएगा, देखो एक्स क्यूब है नीचे एक्स स्क्वायर है, तो क्या आएगा, एक्स आ जाएगा प्लस में। फिर इस वाले को हम गुना करते हैं इससे, तो बताओ क्या आएगा, यहाँ पर वन बटे एक्स स्क्वायर, यहाँ पर वन बटे एक्स क्यूब, तो आ जाएगा वन बटा एक्स पे पाँच। कितना आ जाएगा, वन बटा एक्स पे पाँच। अभी तक बोलो कोई दिक्कत है, तकलीफ है तो बोलो, एक बार समझा देंगे फिर आप इसको करोगे आसानी से, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी, ठीक है। तो क्या आ जाएगा आपका, यहाँ आएगा 126, क्या आ जाएगा 126, ठीक है। अब ध्यान दो, जो हमें निकालना था वो क्या है, वो आपका यहाँ यहाँ से है, क्या है, एक्स पे पाँच प्लस वन बटा एक्स पे पाँच, ये हमको निकालना है। बताओ एक्स्ट्रा क्या बच रहा है, एक्स्ट्रा बच रहा है एक्स प्लस वन बटा एक्स, एक्स्ट्रा ये बचा, देख पा रहे हो, ये दोनों क्या बचा, एक्स्ट्रा बचा। इक्वल टू क्या है 126, इक्वल टू क्या है 126, ठीक है। इक्वल टू क्या आ रहा है 126। अगर हम बोले कि बताओ हमको, बताओ हमको यहाँ इधर लिख रहे हैं एक्स पे पाँच बताओ प्लस वन बटा एक्स पे पाँच, तो क्या होगा 126 होगा, और माइनस में क्या होगा, माइनस में होगा इसका वैल्यू, क्या है वैल्यू इसका, वैल्यू इसका है तीन, वैल्यू क्या है तीन, तो आंसर आएगा 123।
आंसर क्या आएगा? एक सौ तेईस। बोलो समझ आया जो हम लिखे, हम जो प्रोसेस फॉलो किए निकालने का, x पे पाँच प्लस वन बे वन बटे एक्स पे पाँच, बोलो समझ आया दोस्त? जल्दी बताओ, समझ आ गया? फिर आपको हम बताएंगे इसका शॉर्ट तरीका कि कैसे इसको आप फटाफट करो। तो आप देख पा रहे हो दो वाला पावर को हम तीन वाला पावर से गुना करने के बाद हमें घटाना पड़ता है इसको, तो हमें मिल जाता है पाँच वाला। सचिन भाई जल्दी से बोलो, अभी तो आ गया यहाँ तक, ठीक, चलो यहाँ तक आ गया है तो कोई दिक्कत नहीं। देखो अगर आपको निकालना है x पे पाँच प्लस एक्स वन बटा एक्स पे पाँच, तो क्या कर सकते हो, आपको यूज करना है फार्मूला। फार्मूला क्या यूज करना है, एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर इंटू करोगे किससे, इंटू करोगे एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब से, और सिर्फ इससे नहीं होगा, माइनस करना होगा x plus one by x को, क्योंकि यहाँ पर देखो यहाँ पर क्या है, गुना करने से ये वाला पार्ट एक्स्ट्रा आ रहा था, ये जो पार्ट है क्योंकि हमको यही चाहिए, ये वाला पार्ट एक्स्ट्रा आ रहा था, इसलिए हमको ये वाला पार्ट घटाना होगा। क्या करना होगा, हमको घटाना होगा। तो हम बना दिए फॉर्मूला, ये हम बना दिए आपका फॉर्मूला। बोलो समझ आया दोस्त यहाँ तक? अगर आपको ये पांच वाला निकालना है तो क्या करोगे, पहले निकालोगे दो पावर वाला स्क्वायर वाला, फिर निकालोगे क्यूब वाला, दोनों को आप करोगे गुना, फिर घटाओगे क्या, x plus one by x. क्या घटाओगे, x plus one by x. बोलो दोस्त समझ आ गया दोस्त ना? ये हम बना रहे हैं फॉर्मूला, याद रखना, ठीक है। ये आपका है फॉर्मूला। अब अगर हम आपसे पूछें बताओ x पे सात बताओ, x पे सात प्लस वन बटा x पे सात, अगर आपसे हम ये पूछे बताओ x पे सात प्लस वन बटा x पे सात, तो कैसे निकालोगे दोस्त? तो आप निकालोगे कैसे, आपको देखो ये आपका सात कैसे बन रहा है, सात बन रहा है तीन और चार से। सात कैसे बन रहा है, सात बन रहा है तीन और चार से। पता है क्या करना होगा, तो करना होगा आपको x पे चार प्लस वन बटा x पे चार को गुना करोगे आप किससे, आप करोगे x पे तीन प्लस वन बटा x पे तीन से गुना कर दोगे, और क्या घटाओगे, घटा दोगे आप x प्लस वन बटा एक्स, तो आपका आंसर आ जाएगा। बोलो ये दोनों जो फॉर्मूला लिखे आपको समझ में आया, फॉर्मूला कैसे आ रहा है? हम इसको बस गुना करेंगे तो क्या होगा ना, ये वाला चीज एक्स्ट्रा आएगा तो इसको घटा देंगे हम। बोलो शर्मा जी समझ आया? जल्दी बोलो, आ गया? ठीक है, यस, चलो अब आ गया ना आपको समझ में, तो इसको सॉल्व करो आप। देखो कैसे करोगे, आपको जो निकालना है x पे पाँच प्लस वन बटा x पे पाँच, वो कैसे निकलेगा, हम फार्मूला यहाँ रिपीट कर दे रहे हैं, आप इसका आंसर जल्दी बताओ। क्या आएगा, एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर का गुना हम करेंगे किससे, गुना करेंगे एक्स क्यूब और प्लस वन बटा एक्स क्यूब से, और घटाएंगे घटाएंगे हम एक्स प्लस वन बटा एक्स। ये आपका फॉर्मूला है निकालने का इसको।
फॉर्मूला है, आप समझोगे, स्क्वायर करके क्यूब करके मल्टीप्लाई में से माइनस कर देंगे गिवन वैल्यू। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, समझ गए दोस्त। स्क्वायर वाला निकालना है वैल्यू, है ना। देखो ये निकालो पहले, ये क्या होगा हमारा, ये है वैल्यू ये, तो क्या होगा ये पहले साइड में निकाल लो, अगर आपसे दिक्कत हो रही है तो पहले ये निकाल लो। ये क्या होगा देखो ध्यान से, इसका स्क्वायर क्या होगा, दो चार तिया बारह, बारह माइनस दो आ गया दस, इसका वैल्यू कितना आया दस। फिर निकाल लो क्यूब वाला वैल्यू निकाल लो, x cube plus one by x cube, ये निकालो क्या होगा, ए क्यूब क्या होगा, ए क्यूब तो माइनस दो रूट तीन का क्यूब, और क्या होगा माइनस में क्या होगा, माइनस में आपका होगा थ्री इंटू माइनस दो रूट तीन, ठीक है, ठीक है जी। तो इसको हम साइड से निकालेंगे। अब देखो यहाँ क्या आएगा, यहाँ आएगा माइनस में आठ तिया चौबीस, तो माइनस में आया चौबीस रूट तीन, और देखो यहाँ क्या, ये माइनस ये माइनस क्या होगा, प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस क्या होगा प्लस, प्लस में आएगा छः रूट तीन, तो कितना आएगा, आएगा माइनस में अठारह रूट तीन, क्या आएगा माइनस में अठारह रूट तीन आएगा, क्या आएगा माइनस में अठारह रूट तीन। इसका वैल्यू कितना, इसका वैल्यू हम निकाले दस, गुना में क्या आएगा, गुना में आएगा माइनस में अठारह रूट तीन, गुना में आएगा माइनस में अठारह रूट तीन। अब क्या करेंगे, जो आया उससे घटाएंगे, क्या घटाएंगे हम x plus one by x, तो घटाना क्या है, घटाना है माइनस में दो रूट तीन, ठीक है, माइनस में क्या आएगा दो रूट तीन, बताओ कितना आया, यहाँ आया माइनस में एक सौ अस्सी रूट तीन, ये प्लस में बन गया दो रूट तीन, बताओ कितना आया, आ गया आपका माइनस में वन सेवेंटी एट रूट तीन। बोलो समझ आया, बहुत बढ़िया भाई, समझ गए दोस्त, है ना। ऐसे आप निकाल सकते हो x पे पाँच प्लस वन बटा एक्स पे पाँच, ऐसे आप निकाल सकते हो x पे पाँच प्लस वन बटा एक्स पे पाँच, समझ गए दोस्त ना। चलो इसका आंसर बताओ, इसका आंसर बताओ फटाफट, समझ गए तो जल्दी जल्दी। आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है x पे पाँच प्लस वन बटा एक्स पे पाँच, बताओ कैसे निकालोगे। तो फॉर्मूला हमारा क्या कहता है, वो कहता है एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर इंटू में क्या करोगे, इंटू में करोगे एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब, और क्या होगा माइनस में क्या होगा, माइनस में होगा एक्स प्लस वन बटा एक्स, माइनस में क्या होगा एक्स प्लस वन बटा एक्स। कोई तकलीफ होगी, समस्या होगी तो बताना, इसका आंसर फटाफट बताओ। तो पहले हम इसका साइड में निकाल लें, x square plus one by x square क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा आपका ए स्क्वायर माइनस दो, तीन तिया नौ दूना अठारह में आपका दो गया तो आ गया कितना सोलह, कितना आ गया सोलह। हम निकाल रहे हैं एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब, बताओ ये क्या होगा, ये होगा ए क्यूब यानी आपका माइनस थ्री रूट टू का क्यूब, और माइनस में क्या होगा, माइनस में होगा three into minus three root A.
ये होगा। चलो ये क्या हो जाएगा आपका तीन तीन सत्ताईस दूना चौवन माइनस चौवन रूट दो, बताओ ये होगा प्लस में प्लस आपका हो जाएगा नौ रूट दो, तो आपका क्या आ जाएगा, आ जाएगा माइनस में पैंतालीस रूट दो। ठीक है, हम दोनों वैल्यू निकाल दिए। अच्छा जी आंसर डी बोल दिए, डी लग रहा है जी, अरे श्योर बोलो भाई, लगने से क्या होगा। ये क्या होता है, ये हमारा आएगा सोलह, ये आएगा माइनस पैंतालीस रूट दो, और माइनस में क्या आएगा, माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा तीन रूट दो। ये कितना आ गया, सोलह पंचे अस्सी, सोलह चौके चौंसठ, आठ बहत्तर, माइनस सात सौ बीस रूट दो प्लस तीन रूट दो, थोड़ा गलती कर दिए भाई, आएगा माइनस सात सौ सत्रह रूट दो। बोलो समझ आया दोस्त, आप घटाए नहीं है ना, वो जो घटाना या ऐड करना, घटाने से क्या है माइनस वाला वैल्यू जुट जाएगा, तो आप वो वाला प्रोसेस नहीं किए, बाकी आपका आंसर सही आ रहा लगभग लगभग। बोलो समझ आया दोस्त, आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर बी माइनस सात सौ सत्रह रूट दो। बोलो समझ आया? कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अभी क्या है ना, यहाँ मिस्टेक करो कोई दिक्कत नहीं, अभी सीख रहे हो ना, अभी आपका लर्निंग पीरियड है। आपको क्या दिक्कत होगी यहाँ पर क्यूब करने में, तो क्यूब करना सोचना नहीं है, बाकी कंसेप्ट तो समझ में आ ही गया है। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, चलो आगे बढ़ते हैं। ये निकालो जी, आपको फिर निकालना है x पे पाँच प्लस वन बटे एक्स पे पाँच। क्या आपको वैल्यू दिख रहा है? वहाँ पर आपका लिखा रहता था x plus one by x पे, ठीक है, आपका लिखा क्या रहता था कि x plus one by x equal to क्या दिया लिखा रहता है। यहाँ आपको खोजना पड़ता है। कैसे खोजोगे? जब भी ऐसा लिखा हुआ रहे ना, ध्यान देना, इसको फटाफट आप करो, x से भाग दो तो x आएगा माइनस आपका रूट सेवन आएगा, प्लस वन आएगा, वन बटा एक्स आएगा, इक्वल टू जीरो आएगा। आप यहाँ से देखते ही सर लास्ट में मुझसे बात करके ही क्लास ऑफ कीजिएगा। अच्छा ठीक है भाई, ठीक है। और क्या है इधर देखो, इधर क्या आएगा आपका, इधर आएगा x प्लस वन बटा एक्स इक्वल टू क्या आएगा, रूट सेवन, क्या आएगा, रूट सेवन। ये हम निकाल लिए। अब हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है x पे पाँच प्लस वन बटा एक्स पे पाँच। बताओ क्या होगा, एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर इंटू में क्या आएगा, इंटू में आएगा आपका x पे क्यूब प्लस वन बटा एक्स पे क्यूब और माइनस क्या होगा, एक्स प्लस वन बटा एक्स। हम बार बार आपके लिए लिखते हैं फॉर्मूला ताकि आपको तकलीफ दिक्कत ना हो, और फटाक से आप आंसर बताओ, जल्दी से आंसर बताओ क्या होगा जी। देखो ये आपका रूट सेवन दिया है तो हम उसको साइड में निकाल लेते हैं फटाफट, ताकि आपको समझ में आए हम निकाल कैसे रहे हैं। इसका स्क्वायर कितना, सात में दो गया आपका पाँच, कितना आया पाँच। अब बात करते हैं क्यूब वाले की, एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब, बताओ क्या होगा। ये होगा सात रूट सेवन का क्यूब माइनस में क्या होगा, माइनस में आपका हो जाएगा थ्री इंटू रूट सेवन। तो बताओ कितना आएगा, सात रूट सेवन माइनस तीन रूट सेवन आ जाएगा चार रूट सेवन।
आपका आंसर आया क्या? आपका अभी तक आंसर नहीं आया, जल्दी करो। ये पाँच गुना क्या आएगा? चार रूट सेवन और माइनस में क्या आएगा? माइनस में आएगा रूट सेवन। तो कितना आ गया? बीस रूट सेवन, माइनस में आया रूट सेवन, तो क्या आएगा? उन्नीस रूट सेवन। बताओ दो, समझ में आ गया? ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर है। आपका आंसर आया उन्नीस रूट सेवन? बोलो जी, आपका आंसर आया उन्नीस रूट सेवन कि नहीं आया? आपको देर लग रही है। ये देखो, ये अच्छा है, ये ना पाँच वाला जो निकालने पूछता है, ये अच्छा सवाल है, बिल्कुल। चलो बढ़िया है, आगे बढ़ते हैं। नंबर इकतीस का सवाल आपके सामने। देखो, जब भी ऐसा आपको स्ट्रेट लाइन दिया रहे फटाफट, और आपसे जो पूछ रहा है उसको भी हम देखेंगे ध्यान से, दोनों में हम एक ही काम करेंगे। आपका आ गया तो मुझे भी समझ आ गया, अच्छा भाई ऐसी बात है, चलो बढ़िया बात है। तो पहले क्या करो आप, इसको देखते ही पहले ये लिखो आप, x और ये माइनस थ्री प्लस वन बटा एक्स इक्वल टू जीरो, इसको देखो और लिखो क्या, x plus one by x कितना आया, आ गया आपका तीन। ठीक है, ये हम फटाक से ये यहाँ से यहाँ पहुँचना जरूरी है, है ना, बहुत जरूरी है, आपकी निगाहें तेज होना जरूरी है। अब देखो जो दिया है ना वो निकालना कितना देखो आपको डिफिकल्ट लग रहा होगा, क्या डिफिकल्ट लग रहा है। देखो यहाँ पर x पे चार है, यहाँ वन बटे एक्स पे चार। देखो जो आपका दिया है ना उसको हम थोड़ा सा ध्यान देते हैं, जो दिया हुआ है, जो दिया है उसको हम एक बार ध्यान से देखेंगे। क्या दिया हुआ है, दिया हुआ है x पे चार प्लस दिया है वन बटा एक्स पे स्क्वायर, और बटे में क्या है एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस वन। ये जो निकालना है हम इसको बताओ कैसे निकालें, तो आपको हम फिर बता रहे हैं क्या करो आप, x से करो डिवाइड, क्या करो x से भाग दो ऊपर नीचे, किससे, ऊपर भी अप एंड डाउन, दोनों में क्या करो x से भाग दो। क्या करोगे दोनों में x से भाग दो इसमें, तो क्या होगा देखो अगर हम x फोर पे भाग दोगे x से तो क्या आएगा, आएगा x क्यूब। क्या आएगा, x क्यूब। अगर आप वन बटे एक्स स्क्वायर में भाग दोगे x से तो क्या बनेगा, बनेगा वन बटा एक्स क्यूब। और नीचे देखो, नीचे क्या है, एक्स स्क्वायर है, भाग दो एक्स से तो क्या आएगा एक्स। ये पांच एक्स है, भाग दो एक्स से तो क्या आएगा पांच, और ये क्या आएगा, ये आएगा वन बटा एक्स। बोलो ये जो लिखे हैं समझ में आया दोस्त, भाई शर्मा जी समझ आया ये ये जो हम यहां से यहां भाग दे के लिखे एक्स से, ये समझ में आया? अगर समझ ना आए तो बोलना सर समझ नहीं आया बताओ, तो हम आपको दिखाएंगे कैसे भाग देते हैं इसको एक्स से। एक्स पे फोर है, एक्स पे फोर है, बट्टा करेंगे एक्स तो क्या होगा, एक गो एक्स तो काटेगा ना, यहाँ पर तीन गो बचेगा, उस टाइप से है। दूसरा क्या है, अगर हम इसको लिखेंगे वन लिखेंगे वन बटा एक्स स्क्वायर, भाग देंगे इसको एक्स से, तो क्या होगा आपका वन बटा एक्स क्यूब बनेगा। ये सब बात समझ रहे हो दोस्त? न्यूमरेटर का डिवाइड नहीं आया समझ। अच्छा अच्छा, न्यूमरेटर माने ऊपर वाला, अच्छा जी ठीक। देखो एक्स पे फोर है और प्लस क्या है वन बटा एक्स, इसको हमको भाग देना है किससे है, हमको भाग देना है, इसको डिवाइड करना है वन बटा एक्स से, यही ना हो गया, इसको भाग देना है एक्स, चलो ऐसे लिख देते हैं, ठीक है, बस ध्यान देना एक बार। तो इसको हम ऐसे बोल सकते हैं कि x पे फोर बटा एक्स बोल देंगे और इसको बोल देंगे हम वन बटा एक्स पे भाग और बटा एक्स। क्या इसको अगर हम ऐसे बोल दें तो आपको तकलीफ है? नहीं है, ये आपको दिख रहा है, विजिबल है ना, ये चीज़ विजिबल है दी है ना, दिख रहा है ये चीज़, ध्यान से देखना दोस्त। यहाँ पर यही बात समझने लायक है। देखो यहाँ पर x है, यहाँ पर चार है, तो यहाँ हम बोलेंगे यहाँ पर तो तीन बचेगा। ये आपको दिक्कत नहीं कर रहा होगा, ये आपको दिक्कत नहीं कर रहा होगा, दिक्कत कर रहा होगा ये वाला चीज़, दिक्कत कर रहा होगा ये वाला चीज़। चलो एक काम करते हैं, आपको बताते हैं इसको हम एक अलग से वाइट पेज लेके, ताकि आपको क्लियर रहे दिमाग बढ़िया से। देखो आप यही बोले ना कि सर x पे फोर है प्लस वन बटा एक्स पे स्क्वायर है, इसको आप भाग दिए x से तो क्या बन रहा है, वन बटा एक्स में से एक्स डिवाइड करने पर कैसे हो गया। हाँ जी हाँ जी, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया भाई, वही वही एक एक कॉन्सेप्ट है जो आपको समझना है, हो जाएगा। देखो तो पहला चीज़ क्या है, एक्स पे फोर बटा एक्स, सेकेंड चीज़ क्या है, वन बटा एक्स पे भाग स्क्वायर दिए और भाग में एक्स। तो आपको समझ में ये आया, समझ में ये आया कि ये तो सर हम कर दिए एक्स क्यूब, ये हमको कोई दिक्कत नहीं है, ये हमें दिक्कत नहीं है, दिक्कत इसमें है, ठीक है, दिक्कत इसमें है। हम अब चलते हैं आपके बेसिक तरीके से। जैसे याद करो, जैसे याद करो कि अगर आपका लिखा है एक्स भाग लिखा है वाई, क्या लिखा है एक्स भाग वाई, तो उसको क्या बोलते हो आप? आप बोलते हो एक्स इंटू वन बटा वाई। क्या बोलते हो दोस्त? एक्स इंटू वन बटा वाई बोलते हो। अगर हम यहाँ पर ऐसे लिख दें, अगर हम लिख दें वन बटा एक्स और लिख दें भाग, भाग बोल दें वाई, क्या बोल दें वाई। अगर हम बोल दें वन बटा एक्स और बोल दें भाग वाई, तो बताओ क्या बोलोगे? इसको बोलोगे आप कि सर वन बटा एक्स तो होगा और इंटू में क्या बोलेंगे, वन बटा वाई बोलेंगे। बोलोगे दोस्त? तो यहाँ से क्या बनेगा, यहाँ से ये बन जाएगा वन बटा एक्स वाई। और ये जो भाग देते हो इसको ऐसे बोल सकते हो ना, वन बटा एक्स है भाग में वाई दिए, यही तो ये बना, यही तो ये बना। दिखा, बोले समझ में आया वहां से? तो वही को सेम चीज क्या है कि वन बटा एक्स स्क्वायर है, इसको भाग किससे दिए, भाग दिए एक्स से। इसको भाग किससे दिए, भाग दिए एक्स से। तो वन बटा एक्स स्क्वायर है, भाग मतलब क्या, वन बटा एक्स, गुना किससे होगा, वन बटा एक्स से, तो क्या आएगा, वन बटा एक्स क्यूब आएगा। बोलो दोस्त समझ में आया? शर्मा जी बोलो समझ आया कैसे वन बटा एक्स क्यूब हुआ? बोलो समझ आया कि नहीं समझ आया?
जल्दी बोलो दोस्त, समझ आ गया? यस आ गया समझ में अब, पक्का ना? ऐसे होता है दोस्त, जैसे अगर आप देखना, अगर लिखा होगा वन बटा पाँच, अगर आप इसको भाग दोगे तीन से तो क्या होता है जनरली वन बटा पाँच गुना तीन हो जाता है, मल्टीप्लाई में पावर ऐड हो जाता है। हाँ मल्टीप्लाई में पावर ऐड हो जाता है, ठीक है। और आपका डिवाइड में क्या होता है, पावर घट जाता है, ठीक है जी। चलो आगे बढ़ते हैं, जो सवाल पे थे उस पर आते हैं वापस, ठीक है। तो बन क्या गया, बन गया आपका ये एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब, और इधर क्या है आपका एक्स प्लस फाइव और प्लस क्या वन बटा एक्स, ठीक है। हाँ चलो आप इसको सॉल्व कैसे करेंगे, देखो ध्यान से बताओ ये वैल्यू क्या होगा। वैल्यू कितना दिया है, वैल्यू दिया है तीन, बताओ कितना वैल्यू होगा x cube plus one by x cube का, ये हो जाएगा तीन का क्यूब और माइनस क्या होगा, माइनस होगा तीन गुना तीन, माइनस क्या होगा तीन गुना तीन, और बटे में क्या आएगा, देखो ध्यान से, ये क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है x plus one by x, कितना है तीन, तो नीचे बोलेंगे तीन और प्लस पाँच। ये वैल्यू क्या देगा हमको, मिल के देगा तीन और नीचे आएगा पाँच, तीन और पाँच क्या आया प्लस में आ जाएगा आठ, क्या आ जाएगा आठ, वहां कितना ऊपर आया आपका अट्ठारह, ऊपर कितना आया, ऊपर आया अट्ठारह, और, और नीचे क्या आएगा, नीचे क्या आएगा, नीचे आपका आएगा कितना आठ, कितना आएगा दो नौ अठारह, दो चौके आठ, तो नौ बटा चार आपका आंसर। आंसर क्या है ऑप्शन नंबर ए, आंसर क्या है ऑप्शन नंबर ए। बोलो दोस्त समझ आ गया ये कैसे हम निकाल सकते हैं। तो ऐसे सवाल आपसे पूछे जाएंगे ऐसे वाले में जहां आपको x से भाग देकर उसको अपने सुविधा अनुसार फॉर्म में बदलना होगा, ठीक है। चलो समझ गए दोस्त ना, चलो बहुत बढ़िया। चलो अब चलते हैं आगे के सवाल में। ये कर लोगे दोस्त, ये फटाफट कर लोगे ना जल्दी से। इस बार आपको आसान दिए वैल्यू, बत्तीस नंबर वैल्यू क्या है, आसान है। आपको निकालना है एक्स पे पाँच प्लस वन बटे एक्स पे पाँच, हम करते हैं डायरेक्ट। क्या होगा जी, चार का स्क्वायर माइनस दो को गुना कैसे करेंगे, गुना करेंगे चार का क्यूब से और माइनस होगा तीन गुना चार, और इसका गुना से क्या होगा, माइनस होगा आपका चार। बोलो समझ में आया? हाँ जी कर लेंगे। तो क्या आएगा जी, इसका वैल्यू आएगा चौदह, इसका वैल्यू आएगा बावन, माइनस में क्या होगा चार, कितना आएगा चौदह ना अट्ठाईस, सात सत्तर सात सतहत्तर, सतहत्तर नहीं सात सौ अट्ठाईस और माइनस चार तो कितना सात सौ चौबीस, सात सौ चौबीस। ठीक है जी, चलो आगे बढ़ते हैं नंबर तैंतीस। नंबर तैंतीस जो लगता है मेरा आखिरी सवाल है। हाँ तैंतीस नंबर सवाल देखो, बताओ ये कैसे निकालोगे। हम आपको पहले ही बताए थे फॉर्मूले में, जब भी देखो आप ऑड वाला नंबर एक्स पे पाँच हो, एक्स पे सात हो, एक्स पे नौ हो, तो आपको देखना है ये तो आपका स्क्वायर क्यूब से आपका पहुंचने वाला नहीं है। ये क्या है आपका स्क्वायर क्यूब से पहुंचने वाला नहीं है।
तो इसको बताओ कैसे करेंगे? इसको देखेंगे, ये आपका तीन और चार से मिलेगा, तीन चार मिलके सात बनता है। क्या होता है? तीन चार मिलके सात बनता है। जल्दी से इसका आंसर बताओ जी। तो क्या बोल सकते हैं इसको? हम बोल सकते हैं एक्स पे सात प्लस वन बटा एक्स पे सात क्या होगा? एक्स पे चार प्लस वन बटा एक्स पे चार को गुना करेंगे किससे? गुना करेंगे एक्स के क्यूब प्लस वन बटा एक्स का क्यूब से, और क्या होगा? माइनस क्या होगा? माइनस होगा एक्स प्लस वन बटा एक्स, माइनस क्या होगा? एक्स प्लस वन बटा एक्स क्यूब एंड पावर चार में चेंज करने से गुना करके और माइनस करना होगा आपका सिंगल पावर से। ये माइनस करना जरूरी है, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, है ना, इससे आपका आंसर आएगा। ठीक है जी, चलो करो फटाफट। पहले निकाल लो आप एक्स पे स्क्वायर निकालो, बताओ क्या होगा, हो जाएगा आपका सात। फिर निकाल लो चार वाला, क्योंकि पहले स्क्वायर फिर ना आप चार निकालोगे तो आ जाए कितना, आ जाएगा फोर्टी सेवन। कितना आ जाएगा? आ जाएगा फोर्टी सेवन। जल्दी आंसर बताओ इसका। फिर आप निकाल लो क्यूब वाला, क्यूब भी हमको चाहिए ना, क्यूब भी हमको चाहिए, तो क्यूब बताओ कितना आएगा? क्यूब आएगा अठारह। या आपको होना चाहिए याद, अगर आपका x plus one by x तीन है तो क्यूब में कितना आएगा? क्यूब में आएगा अठारह। अब रखो वैल्यू, वैल्यू कितना फोर्टी सेवन इंटू कितना अठारह माइनस क्या तीन, माइनस क्या तीन, कितना आएगा एक सौ छब्बीस बारह बहत्तर बारह चौरासी आठ सौ छियालीस माइनस तीन कितना आठ सौ तैंतालीस, क्या आ जाएगा आठ सौ तैंतालीस, ऑप्शन नंबर बी। बोलो आपका आंसर आया आठ सौ तैंतालीस के नहीं आया? समझ आया और आंसर आया? सही भाई सही, मतलब आप समझ गए दोस्त, है ना, आप समझ गए। और हमारी क्लास जो है यहीं तक है, है ना। क्लास हम कल क्या है, क्लास हम कल कंटिन्यू नहीं कर पाएंगे, ठीक है, क्योंकि हम कल जा रहे हैं अपने घर, और हम अराउंड पाँच दिन बाद मेरी क्लास सोलह तारीख से होपफुली होगी। और जब भी होगी, अगर बीच में क्लास कोई कुछ प्रोग्राम बनता है, हाँ, तो अगर आपका प्रोग्राम कुछ बनता है तो आप फिर आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, आपको जानकारी पहले दी जाएगी कि मेरी क्लास है, आप सभी को आ जाना है, हमारे सारे फ्यूचर इंस्पेक्टर जो भी है ऑफिसर उनको आ जाना है, है ना। अब बोलो भाई आपसे हम बात कर लें। देखो अगर आपसे हम बात करना चाहें तो पहले हम पता करते हैं भाई, पहले हम बात करते हैं, हम अपने ऑफिस में बात करते हैं, ठीक है, कि क्या हमारे पास कुछ ऐसा कुछ है, और फिर आपसे कांटेक्ट किया जाएगा। आपका नाम क्या है जी? सचिन शर्मा नाम है आपका ना? वही आपका नाम लिखा हुआ है आईडी पे ना? अच्छा, आपका नंबर हम एक, एक बार निकलवा लेंगे होगा तो, हाँ, लेकिन पहले हमको बात करना होगा टीम में ना, ठीक है, फिर देखते हैं कुछ आपके लिए बन सकता है तो हम बात करते हैं, ठीक है। ठीक है दोस्त, चलो बाय बाय बोल दे आपको, आपसे मुलाकात होगी और आपके लिए अगर हम नेक्स्ट कुछ बात कर पाएंगे तो बात कर पाएंगे पाँच दिन बाद, कि कल मेरी ट्रेन है तो मैं जा रहा हूँ, ठीक है। जितना मेरे बस में होगा मैं करने का पूरा प्रयास करूँगा भाई।
कोई कंटेंट राइटर का काम, रिसेप्शन का name, M S office, M S Excel, YouTube का टेक्निकल कुछ भी करवा लेंगे। ठीक, पक्का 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 जी। ओके सर, पाँच दिन बाद कर लेंगे। ठीक, पाँच दिन बाद आपसे हम कांटेक्ट करेंगे, है ना। देखते हैं, पहले टीम में बात करते हैं हम। तो आज हमारी क्लास यहीं तक है, आपको भी बाय बाय, हम भी चले घर, आप भी अपनी पढ़ाई जो हमने आपको क्लास दिया है। सर ऐसे चैट में नंबर मत दो यार। सर रुको भाई, triple eight two eight eight one six three two. चौदह तो मे भी नहीं बोल सकते हैं हम, पंद्रह भी नहीं, सोलह को पक्का हो सकती है, सोलह को चांसेस बनते हैं। ठीक है, सोलह को क्लास आपकी हो सकती है, सोलह को क्लास हो सकती है। ठीक है, आपसे बात हम कर लेंगे बाद में। ठीक है, ओके जी, चलो टाटा बाय बाय।